तो गाइस जो हम लोग ये BIM Gurukul का जो प्रोग्राम हम लोग का होता है, ठीक है, कई कुछ बच्चे यहाँ पर अपने ओल्ड स्टूडेंट्स हैं तो they know very well. तो इस ट्रेनिंग को कैसे करते हैं पहले मैं इसको थोड़ा सा समराइज कर दूंगा in ten minutes, and after that you can just ask whatever question in your mind. तो पहले गाइस ये ये जो अपना गुरुकुल प्रोग्राम है ये आया कैसे, पहले इसके बारे में थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं। तो प्रॉब्लम ये होती है कि जैसे कि हम कोई भी ट्रेनिंग करते हैं, मीन्स आप अगर कुछ सीखते हो, जैसे कि BIM का मैंने वीडियो कोर्स भी ऐप पर प्रोवाइड किया हुआ है, तो जब आप सीखते हो उसको, तो सीखते समय आपकी एक कंसिस्टेंसी जो मेंटेन होनी चाहिए वो कंसिस्टेंसी मेंटेन नहीं हो पाती। कैसे? आज प्रैक्टिस कर लिया, फिर आप छोड़ दिए कुछ दिन की प्रैक्टिस, फिर उसके बाद फिर मन किया यार पढ़ना है, फिर आप पढ़ लिए, बट वो जो एक फ्लो होता है एवरी डे, जैसे होता है ना कि बॉडी बनाना तो एवरी डे वर्कआउट, उस तरीके का जो फ्लो होता है, जो एक इन्वायरमेंट होता है, वो क्रिएट नहीं हो पाता। BIM Gurukul का जो सबसे बड़ा रोल है गाइस वो है इन्वायरमेंट का। यहाँ पर क्या है, एक पूरा ग्रुप रहेगा आपका थर्टी स्टूडेंट्स का, उस ग्रुप में डेली कोई ना कुछ कुछ नया बना रहा है, फिर आपको शेयर कर रहा है, आप देख रहे हो यार ये अच्छा बना रहा है, चलो हम भी बनाते हैं। फिर क्या हुआ वहां पर एक अच्छा सा, प्लस दूसरी चीज प्रॉब्लम क्या है यहाँ पर, मतलब अच्छा बोलो या बुरा बोलो इसको, अच्छा ये है कि डेली मैं आपके साथ प्रेजेंट हूँ तो you need to show me, ठीक है, आपको दिखाना पड़ेगा कि आज मैंने ये किया, मैं आपको टास्क असाइन करता हूँ, आप उसके बेसिस पर आप करते हो। तो ये जो डेढ़ घंटे की सीरीज होती है अपनी, डेढ़ घंटे में स्टार्टिंग का थर्टी मिनट्स मेरा होता है, जिसमें मैं इंटरव्यू की आपको प्रिपरेशन कराता हूँ। मीन्स इंटरव्यू में आ, कोई भी एमएनसी है, कोई मिड लेवल कंपनी, कोई छोटी स्केल की कंपनी, क्या क्या पूछ सकते हैं, या फिर एज अ सिविल इंजीनियर आपको क्या क्या आना चाहिए। तो I teach in the starting thirty minutes. After that क्या होता है इस ट्रेनिंग में, थर्टी मिनट्स नेक्स्ट आपको मैं देता हूं, जिसमें आप अपने आ, क्या बोलते हैं जो भी टास्क करते हो उसको मैं चेक करता हूं, उसमें जो गलतियां रहती हैं आपको बताता हूं, उसको फिक्स करते हो, मतलब ट्रायल एंड एरर करते हो। और उसके बाद जो लास्ट का थर्टी मिनट होता है वो मैं आपको असाइन करता हूँ, क्योंकि आपको यहाँ पर एवरी डे डेढ़ घंटे का वीडियो भी वॉच करना रहता है, तो you definitely in your mind there are lots of questions, तो जो भी आपके पास क्वेश्चंस रहते हैं you can be asked, ठीक है, आप उस लास्ट थर्टी मिनट में पूछ लेते हो। और क्या रहेगा आपके गुरुकुल में, गुरुकुल में वो सारे ट्रेनिंग्स में मॉड्यूल्स ऐड रहेंगे जो मॉड्यूल आज के टाइम में BIM की जॉब में पूछ रहे हैं, ठीक है। तो आपके क्वेश्चंस कोई है तो आप थोड़ा सा वेट कर लीजिए, कुछ लोग नए अभी अभी आए हैं, थोड़ा वेट कर लीजिए, आपके क्वेश्चंस का एक एक आंसर करूंगा, पहले थोड़ा सा बता दूं। तो उसके बाद गाइस क्या होता है, डेढ़ घंटे का आपको वीडियो लेक्चर्स वॉच करना पड़ता है और दो घंटे का डेली का प्रैक्टिस। BIM में ये मिनिमम रिक्वायरमेंट है कि आपके पास पांच घंटे होने चाहिए, जिसमें से डेढ़ घंटे तो टाइम फिक्स है कि उसी समय, बाकी के साढ़े तीन घंटे आप कभी भी निकालिए। लेकिन अगर आपके पास ये पांच घंटे नहीं है ठीक है। तो फिर क्या बोलते हैं, मैं बताता हूँ ताहिर, अभी जस्ट थोड़ा सा वेट कर लो दोस्त, ठीक है। पाँच घंटे नहीं है तो BIM की ट्रेनिंग आपको नहीं करनी चाहिए, क्योंकि फिर आपके अंदर वो क्वालिटी नहीं आएगी, ठीक है। तो ये रहा गुरुकुल का एक शॉर्ट वो। उसके बाद यहाँ पर एवरी वीक आपका मॉक इंटरव्यू होता है, जिसमें आप हमारे सामने होते हैं, हम आपसे डेली क्वेश्चंस पूछेंगे, आप आंसर करोगे, दूसरे से क्वेश्चन पूछेंगे, आप देखोगे कि अच्छा ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। पंद्रह दिन पर आपका, बीस दिन पर कैट टेस्ट होता रहता है बीच में। कैट टेस्ट में आपको एक ड्राइंग दिया जाएगा, एक टाइम लिमिट दिया जाएगा जिसमें आपको करना रहेगा, और भी कई ढेर सारी प्रिपरेशन के स्टेप्स हैं जो हम लोग करते हैं। अच्छा, कई लोग अभी ऐसे हैं जो शायद साइट इंजीनियरिंग के टर्म पे हैं और उनको BIM क्या होता है यही भी नहीं पता है, तो कोई बुराई नहीं है, ठीक है। अभी जैसे नहीं पता तो नहीं पता है, सीख लेते हैं। तो BIM क्या होता है गाइस, पहले इस पे क्वेश्चन कर लेते हैं। तो BIM मीन्स होता है, ठीक है, कैसे कि पहले भी हम लोग मॉडलिंग करते थे, बट अभी BIM टर्म्स कहाँ से आया? तो BIM टर्म्स का अगर मैं एकदम सिर्फ सरल भाषा में बोलूँ तो जो भी चीजें आप ऑन साइट एग्जीक्यूट करते हो, जो भी चीजें आप ऑन साइट एग्जीक्यूट करते हो, वो सारी चीजें ऑन साइट एग्जीक्यूट करने से पहले, ऑन साइट एग्जीक्यूट करने से पहले आप डिजिटल प्लेटफॉर्म पे कर लो, उसको बोलते हैं BIM, building information modelling. अब बोलोगे सर इसका फायदा क्या है, ठीक है। तो इसका फायदा ये है कि क्योंकि ऑन साइट जब आप किसी काम को करोगे तो there are lots of chances कि कई गलतियां होंगी, उन गलतियों को फिर से सही करना कंस्ट्रक्शन के लिए बहुत ही ज्यादा एक्सपेंसिव हो जाता है। मान लीजिए कोई एलिवेशन आपने बनाया बिल्डिंग का बढ़िया सा, एग्जीक्यूट हो गया है, अब वो देखने में अच्छा नहीं लग रहा है, उस केस में क्या होगा, उस केस में आप उसको तोड़वाओगे या तो ठीक है, अगर तोड़वाओगे तो क्या होगा, बहुत ढेर सारी कॉस्टिंग आपकी वहां पर खराब होगी। तो इस तरीके से आपका पैसा खराब होता है। ऐसे ही कभी आपने सपोज पार्किंग बनाया या फिर स्विमिंग पूल बनाया, बाद में पता चला यार स्विमिंग पूल तो सफिशियंट है ही नहीं सबके लिए, बहुत छोटा पड़ रहा है। यही चीज अगर आपने पहले से डिजिटल प्लेटफॉर्म पे बना लिया होता, छोटा लगता, डिलीट करके दूसरा बना लेते। मींस ऑन साइट बहुत ढेर सारी गलतियां होती है। इलेक्ट्रिक पॉइंट्स आपने दे रखे हैं, ऐसे जगह पर पॉइंट्स दे रखे हैं कि इंसान चार्जिंग पे अपने मोबाइल को नहीं लगा सकता है, एसी को कनेक्ट ही नहीं कर सकता है। पहले से अगर इलेक्ट्रिक प्लान बनाया होता, प्रॉपर देखा होता कि कैसे दिखेगा, गड़बड़ लगता आप चेंज कर लेते। ऐसे कई ढेर सारे कॉन्सेप्ट जब आप ऑन साइट काम कराते हो तो आपको प्रॉब्लम्स के रूप में दिखती हैं। वो सभी प्रॉब्लम्स ना आए, वो सभी प्रॉब्लम ना आए, उनसे आप बच सके, उस कॉन्सेप्ट का नाम है BIM। ये मैंने बहुत आसान भाषा में बता दिया, अब थोड़ा और इसका लेवल बढ़ा देते हैं। तो BIM मीन्स होता है गाइस, किसी भी स्ट्रक्चर्स के लिए, किसी भी जो भी कंस्ट्रक्शन आप करने आ रहे हो कोई प्रोजेक्ट, उसके लिए एक थ्री डी इंटेलिजेंट मॉडल बनाना, ठीक है। BIM is what? Three D intelligent model बनाना। आप बोलोगे सर ये थ्री डी इंटेलिजेंट मॉडल क्या होता है, ठीक है। जैसे आप सबने अगर क्या बोलते हैं रोबोट मूवी देखी होगी, ठीक है, रजनीकांत सर वाली, ठीक है। तो रोबोट मूवी में क्या है, उसमें एक रोबोट बना हुआ है। ऐसे बहुत से रोबोट या फिर स्टैचू बोलो कपड़ों के दुकानों के बाहर भी लगे रहते हैं, ठीक है, जिसके ऊपर आपका शर्ट वगैरह सैंपल कराउट में रखते हैं, राइट। रोबोट एक तरीके से बोलो, मतलब स्टैचू बोलोगे, वो क्या है, स्टैचू एक थ्री डी मॉडल है। रोबोट मूवी में जो एक स्टैचू था वो भी तो एक थ्री डी मॉडल ही तो था। तो दोनों में अंतर क्या है? अंतर ये है कि जो रोबोट मूवी में आ, क्या बोलते हैं स्टैचू था वो इंटेलिजेंट था, ठीक है, उसके अंदर क्या था, उसके अंदर सारी इंफॉर्मेशन मिल जाती थी। और जो स्टैचू खड़ा हुआ है दुकान में कपड़ों के लिए, वो सिर्फ और सिर्फ एक मॉडल के तौर पे काम कर रहा है। अब बोलोगे सर थोड़ा सा और इसको एक्सप्लेन कर दीजिए, ठीक है। तो आ, जैसे कि आपका जो रोबोट है, यानी जो इंटेलिजेंट मॉडल बनाते हो, मॉडल इंटेलिजेंट कब होता है? मॉडल इंटेलिजेंट तब होता है जैसे कोई भी हमने थ्री डी बनाया, वो थ्री डी एस्टिमेशन भी दे सके, क्या दे सके वो, एस्टिमेशन भी दे सके, वो थ्री डी डिटेलिंग्स भी कर सके, वो थ्री डी ये बता सके कि पेंट की कितनी थिकनेस लगेगी, वो थ्री डी ये बता सके कि मटेरियल कितना लगेगा, वो थ्री डी ये बता सके कि मोर्टार की कितनी जरूरत होगी, वो थ्री डी बता सके कि इंटीरियर डिजाइनिंग कैसे दिखेगा। Means all and every information देने लगे, उसी को बोलते हैं इंटेलिजेंट मॉडल, ठीक है। तो उसको क्या बोलते हैं हम लोग, इंटेलिजेंट मॉडल। होप आपको थोड़ा और ज्यादा BIM के बारे में समझ में आ गया होगा। ट्रेनिंग के बारे में मैंने बता दिया और क्या बोलते हैं BIM के बारे में बता दिया। अब आपके पास समय है, आप यहाँ पर हैंड रेज कर सकते हैं क्योंकि आपके अपने पर्सनल क्वेश्चंस होंगे कि सर मैं साइट पर हूँ तो मुझे करना चाहिए कि नहीं। हर एक सिविल इंजीनियर को आज के टाइम में बीम मॉडल बनाना आना चाहिए। रीजन, हर एक कंपनी, ठीक है, अभी यूएसए में एक रिसर्च हुआ, उस रिसर्च में ये बताया जा रहा है कि 2025 तक, 2025 तक BIM इंप्लीमेंट जो जो कंपनी करेगी अपने कंस्ट्रक्शन के प्रोजेक्ट्स के लिए, हर वो कंपनी 20 से 25% रुपए की सेविंग करेगा। यानी अगर वो 10 करोड़ रुपए में प्रोजेक्ट को कंप्लीट करने वाले हैं तो BIM मॉडल अगर उन्होंने बनवाया तो साढ़े आठ करोड़, आठ करोड़ या फिर हो सकता है साढ़े सात करोड़ तक में उनका मॉडल हो जाएगा। तो सोचो कि जहां पर दो-दो करोड़ की बचत हो रही है वहां BIM कैसे तेजी से बढ़ रहा है। ऑलरेडी बहुत तेजी से बड़े शहरों में बढ़ चुका है। और बड़े शहरों तो छोड़िए, बड़े शहरों में ऐसे बहुत ढेर सारे काम है जो कि यूएस बेस्ड कंपनीज की हो रही है। मीन्स यूएस में काम है, जर्मनी में काम है। आप सबको पता है कि इंडिया में डॉलर आता है तो बहुत ज़्यादा नंबर में बन जाता है। तो इंडिया में बहुत ढेर सारी कंपनियां हैं जो कि बाहर के प्रोजेक्ट, जापान के, बेल्जियम के और भी बहुत ढेर सारे कंट्री के प्रोजेक्ट उठा के यहाँ पर कर रहे हैं। इसका बेनिफिट क्या हो रहा है? इसका बेनिफिट ये हो रहा है कि कंपनियां ज़्यादा सैलरी पे कर पा रही हैं क्योंकि उनको मिल ज़्यादा रहा है। आप लोगों ने देखा होगा BIM में सैलरी पे तो बहुत अच्छा है। जो भी कंपनी बाहर के प्रोजेक्ट्स करती है वो तो समझिए कि आपको बहुत अच्छी इनकम पे करती है। तो उसके लिए एमएनसीज में आपको जाना पड़ेगा। दूसरी चीज़, एमएनसीज में क्या पूछेंगे, मेरा कमिटमेंट है, रिकॉर्डिंग कमिटमेंट आपको दे रहा हूँ। एमएनसी के अंदर आपको जो सिखाया जाएगा, मीन्स जो पूछा जाएगा, वो सब कुछ जो गुरुकुल में पढ़ा दूंगा उसके अंदर से ही पूछा जाएगा। This is my commitment. और क्योंकि मुझे पता है कि वहाँ क्या पूछ सकते हैं, मैंने खुद भी एमएनसीज के अंदर वर्क किया हुआ है। दूसरी चीज़, बहुत ढेर सारे मेरे लगभग लगभग पाँच सौ के आसपास लोगों ने तो आराम से काम कर रहे होंगे जो कि BIM के अलग अलग कंपनियों में काम कर रहे हैं, ठीक है। तो मुझे पता है कि वहाँ क्या पूछ सकते हैं। रही बात, एक मैसेज आ रहा है पैकेज को लेकर, तो पैकेज इज डिपेंड ऑन, अगर आपका कुछ पास्ट एक्सपीरियंस को मैं हटा दूं अभी के लिए, जस्ट फ्रेशर तौर पे मैं बताऊं तो फ्रेशर तौर पे आपको एक अगर किसी भी स्मॉल स्केल कंपनी का इंटरव्यू क्रैक करते हैं, स्मॉल स्केल मतलब समझते हैं जहां पर आपके केवल चार पांच एम्प्लॉय होंगे, तो वहां पर सैलरी पैकेज होगा आपका बीस से पच्चीस हजार के बीच में, ठीक है। बीस से, अब ये डिपेंड कर, इसमें कई टर्म्स जुड़ते हैं, कौन सी सिटी में आप जॉब कर रहे हो, ठीक है। बट एक एवरेज अगर मैं पुणे का लूँ, मुंबई का लूँ और दिल्ली या नोएडा का लूँ, तो मैं बता रहा हूँ बीस से पच्चीस हजार रुपए का सैलरी पे आपको as a fresher BIM में मिल जाता है, सबसे छोटी कंपनी जहां पर केवल चार पांच एम्प्लॉय होंगे, ठीक है। अगर आपने मिड लेवल की कंपनी, मिड लेवल की कंपनी कौन सी होती है जिसके दो तीन ब्रांचेस कम से कम हो, मिड लेवल की कंपनी में काम कर रहे हो तो पच्चीस से तीस हजार का पैकेज इस समय करंट में मार्केट में मिल रहा है। और अगर आप ऐसी कंपनी में काम कर रहे हो जो कंपनी यहाँ इंडिया में भी है, यूएस में भी है, जापान में भी है, या फिर मल्टीनेशनल है, सिंपल सिंपल अगर मल्टीनेशनल है तो थर्टी के ऊपर ही पैकेज देगा। It may be thirty five, it may be thirty only, it may be thirty two. अब ये डिफर करता है, कई फैक्टर्स जुड़ते हैं। अब कुछ लोग ऐसे होंगे कि सर मैं साइट इंजीनियर हूँ, मैं मैं आपके क्वेश्चंस को अपने से ही आंसर कर दे रहा हूँ, उसके बाद अपना पूछ सकते हैं अगर नहीं रह गया तो। कुछ लोग बोलेंगे सर मैं डिफरेंट प्रोफाइल में काम कर रहा हूँ, मेरी सैलरी अभी करंट में पचास हजार है, ठीक है। सपोज साइट इंजीनियर का मैं एग्जांपल ले लेता हूँ, करंट में आपकी सैलरी पचास हजार रुपए है, तो क्या सर मैं BIM में कैरियर बनाऊंगा तो क्या पचास के आगे मिलेगा? नहीं, क्यों? क्योंकि आप साइट पर 50 पे काम कर रहे हो तो साइट का आपको एक्सपीरियंस है 5 साल, 7 साल, 10 साल जो भी आपने लगाए हो। तो आप बोलोगे सर फिर मैं क्यों जाऊं BIM में, ठीक है मेरे 50,000 की सैलरी है, मैं क्यों जाऊं BIM में, मैं इसी में करूं? बिल्कुल करिए आप, लेकिन साइट पर 50,000 के ऊपर की जो सैलरी होती है किस स्पीड से बढ़ती है आप किसी अपने सीनियर से पूछ लेना। 1000, 2000, 3000 का इंक्रीमेंट होने लगेगा, आपकी slow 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 growth होगी साइट के ऊपर। अगर आप 50 के आसपास हैं, जो लोग भी 20-25 के आसपास सैलरी ले रहे हैं उनकी तो अलग बात है, उनका तो बढ़ेगा, ठीक है, बट एक टाइम के बाद सैलरी स्ट्रक्ट हो जाती है साइट के जॉब पे, ठीक है। अब वो डिपेंड करता है कि आप किस कंपनी में हो, वो भी मैटर है। दूसरी चीज, अगर आप BIM में तो यहाँ पर सैलरी स्ट्रक्ट नहीं होती है। अभी लास्ट टाइम अपने इस वेबिनार में कुछ लोग अगर रहे होंगे तो याद होगा, अपना एक स्टूडेंट था, उसका कोई फ्रेंड था, 40 लाख का पैकेज था उसका। कितने का? 40 लाख का। तो मतलब BIM में पैकेज का कोई प्रॉब्लम नहीं है, पैकेज बढ़ता बढ़ता चला जाता है क्योंकि इसके अंदर सीखने की बहुत बड़ी लिमिट है। आप बोलोगे सर आप पूरा BIM सिखाओगे? नहीं नहीं नहीं, पूरा BIM बहुत बड़ा है, इस पे लोग PhD करते हैं। मैं वो सिखाऊंगा जो कंपनी के अंदर पूछा जाएगा, जिसमें मेनली जो वर्क रहेगा वो रहेगा BIM पे, revit का, tekla का और नेविसवर्क का, ये तीन मेन सॉफ्टवेयर रहेंगे, ठीक है। इसके साथ ही साथ आपका क्या बोलते हैं autocad, 3ds max के चप हेल्पिंग के तौर पर रहेंगे, CAD to BIM, scan to BIM, BIM 360, two D, three D, four D, five D, six D, seven D, उसके बाद LODs, ये सब तो सब कॉम्प्लीमेंट रहेंगे। फिर कॉलम, बीम, फुटिंग, स्लैब में रेनफोर्समेंट एंड एवरीथिंग, ठीक है, इस तरीके से रहेगा। अब चलिए एक एक क्वेश्चन लेता हूँ सबके, जिससे आपके क्वेश्चन सॉल्व हो जाए, ठीक है। क्वेश्चन जैसे कि मैं क्वेश्चन अभी कमेंट के बॉक्स पे आया हुआ है कि सर अगर गुरुकुल डोर है तो अपने यहाँ से कैसे करें BIM कोर्स, ठीक है। गुरुकुल दूर है तो ओके, गुरुकुल पूरी तरीके से ऑनलाइन है, ठीक है। ऑनलाइन रहने का एक रीजन बताता हूँ गाइस। ऑनलाइन रहने से सबसे बड़ा बेनिफिट क्या हो रहा है कि मैं जो टाइमिंग रखता हूँ वो टाइमिंग रखता हूँ कि ऑफिशियल टाइमिंग ना रखा जाए। मान लो कोई जॉब में है तो उसको अपनी जॉब ना छोड़नी पड़े। ये मॉर्निंग में सेवन टू एट थर्टी है, तो किसी का जॉब डिस्टर्ब हो ही नहीं सकता। दूसरी चीज क्या है कि क्योंकि अगर आप BIM में मान लीजिए मेरे पास ट्रेनिंग कर रहे हैं और हार्डली आपको दो महीने के अंदर, डेढ़ महीने के अंदर जॉब लग जाती है, तो आपका सिलेबस नहीं छूटेगा, क्योंकि हम तो मॉर्निंग में ही आपको क्लास करा दे रहे हैं, फिर आप जा रहे हो अपनी कंपनी के लिए, जिस भी कंपनी में आप जाओगे, ठीक है। दूसरा बेनिफिट। तीसरा बेनिफिट गाइस कि हमने चार महीने का जो ट्रेनिंग दिया हुआ है आपको, ये ओनली ट्वेंटी थाउजेंड का फी दे रहा हूँ। ये फी जैसे ही मैं ऑफलाइन करूंगा तो इसका जो अप्रॉक्स फी जाएगा वो सेवेंटी थाउजेंड से वन लाख के बीच में जाएगा। आप बोलोगे सर सेवेंटी थाउजेंड से वन लाख तो बहुत ज्यादा हो जाएगा। यस, वो क्यों जाएगा उसका रीजन बताता हूँ। उसका रीजन ये होता है गाइस कि अगर मैं जैसे पुणे शहर में हूँ तो पुणे में अगर मैं एक कॉर्पोरेट ऑफिस लेता हूँ तो यहाँ पर जो मिनिमम अगर आप लोग सर्च करेंगे, ठीक है, तो मिनिमम वन सीटिंग का सेवन थाउजेंड से टेन थाउजेंड पर चेयर फी है।
मतलब एक चेयर मुझे एक महीने के लिए अगर लेना पड़ेगा एक शहर के अंदर, तो एक चेयर का मुझे दस हजार मिनिमम पे करना पड़ता है। एक बैच में तीन तीस बच्चे होते हैं हमारे, तो हमें आप कैलकुलेट कर लीजिए कितना चेयर लेना पड़ेगा। फिर जो पर्सनल स्टाफ रखना पड़ेगा सभी चीज़ों को मैनेज करने के लिए, वो एक अलग एक्सपेंस हो जाएगा। तो वो सब एक्सपेंस यहाँ पर कट जाता है। दूसरा एक्सपेंस होता है, क्योंकि बड़े शहरों में ट्रैफिक बहुत होता है, हमारा अगर जाने का आधा घंटा है और आने का आधा घंटा है, तो एक घंटा मेरा भी एक्स्ट्रा जा रहा है, तो वो भी चीज़ का प्रॉब्लम होता है, ठीक है। ऑनलाइन कोर्स ये रहता है टोटल। और इसमें अच्छी बात क्या है, किसी दिन आपका कुछ छूट गया, ऑफलाइन में मैं आपको उसकी रिकॉर्डिंग नहीं दे पाऊंगा, बट यहाँ पर क्या है, क्लास में कुछ छूट गया, रिकॉर्डिंग आपको एवरी डे क्लास के बाद मिल जाएगी। तो ये आपका प्लस पॉइंट ढेर सारे मैंने बता दिए। प्रॉब्लम कुछ भी नहीं आएगी, इसका कमिटमेंट मेरे तरफ से है। कई मेरे स्टूडेंट यहाँ पर जैसे मंजूसा है, ठीक है, यहाँ पर गौरव है, ठीक है, बाग बक्ता है, कई ढेर सारे स्टूडेंट्स ऑलरेडी मेरे हैं, तो उनको पता है कि प्रॉब्लम तो कुछ भी नहीं आएगी, ठीक है। अब क्वेश्चन नेक्स्ट ले लेता हूँ भाई। क्लियर हो गया महेंद्र भाई आपका क्वेश्चन? सॉरी मानवेंद्र, सॉरी। और इनका नेक्स्ट क्वेश्चन अभी अभी का आया कि सर स्ट्रक्चर इंजीनियर का सैलरी फिफ्टी के है तो फिर BIM में जाना चाहिए। बिल्कुल ठीक है, अगर आप स्ट्रक्चर्स में आपका फिफ्टी थाउजेंड सैलरी है, डेफिनेटली मतलब आपका तीन से चार साल का तो मिनिमम एक्सपीरियंस होगा अभी, जहां तक मैं अंदाज लगा रहा हूँ। मैसेज कर दीजिए आप हाँ या ना, ठीक है। तो अगर आपके पास एक अच्छी सैलरी है, अब आपके पास टाइमिंग है, क्योंकि आपको पता चल चुका है कैसे करना है, इंस्टॉल एनालिसिस कैसे करना है, आपको बहुत अच्छे से पता है। अब अगर आप इसके साथ बीम की स्किल्स को ऐड कर लेंगे तो कंप्लीट BIM या बिल्डिंग वर्कफ्लो को आप पूरी तरीके से अच्छे से स्टडी कर पाओगे। और फिर जब आप किसी भी कंपनी में जाओगे तो आप स्ट्रक्चर्स और BIM के कॉम्बो रहोगे, तो डेफिनेटली आपका जो एक्सपीरियंस है वो आपके सैलरी पे को बहुत ज़्यादा बढ़ा देगा। मेरे कई स्टूडेंट्स हैं, एक स्टूडेंट मुझे याद आ रहे हैं अमन सिद्दीकी करके, उनके पास स्ट्रक्चर्स और BIM का कॉम्बिनेशन था, दिल्ली के थे, उनको नौ लाख का पैकेज लगा हुआ था इन थ्री ईयर एक्सपीरियंस, ठीक है। शायद आप लोगों ने उनका पॉडकास्ट भी मेरे साथ देखा होगा, ठीक है। तो मतलब कुल मिला के क्या है कि अगर स्ट्रक्चर्स और BIM का कॉम्बिनेशन लेके जा रहे हो तो कंपनी को फायदा हो रहा है ना यार, ठीक है। कंपनी किस तरीके से पैसे देती है, देखिए कंपनी देखती है, कैलकुलेट करती है कि हम इस इंसान से कितने का प्रोजेक्ट उठा सकते हैं। अगर मुझे किसी की, मान लीजिए ताहिर को मैंने हायर किया और इनसे मैं पांच लाख का प्रोजेक्ट करा ले रहा हूँ, तो मुझे पचास हजार पे करने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। लेकिन अगर मैं प्रोजेक्ट ही नहीं करा पा रहा हूँ पांच लाख का, तो अभी इनको मैं हायर करूंगा तो नुकसान होगा। एक BIM वाले बंदे को हायर कर लिया, स्ट्रक्चर का प्रोजेक्ट आ गया, अब BIM वाला तो बैठा रहेगा। बट अगर मेरे पास ऐसा लड़का है जो कि BIM और स्ट्रक्चर दोनों जानता है, मेरे लिए टेंशन फ्री काम है।
अब प्रोजेक्ट चाहे जिसका आए, मेरा तो बंदा जो है ऑल इन वन सोल्यूशन है, ठीक है। तो डेफिनेटली बहुत हेल्पफुल रहेगा। तो अगर आपके पास समय है तो आप उसको भी सीख सकते हैं। Sir I did my MTech in structure engineering, it is helpful for me. MTech अगर आपने structure engineering में किया हुआ है तो आपको बताऊं तो अगर आपका स्ट्रक्चर्स में इंटरेस्ट है तो बेटर होगा कि आप स्ट्रक्चर्स में ही कैरियर बनाओ, ठीक है विजयानंद। लेकिन अगर आपको लगता है कि सर मेरा स्ट्रक्चर्स में उतना इंटरेस्ट नहीं है, ठीक है, उसमें इतना इंटरेस्ट नहीं है, और तो क्या मैं बीआई में करियर बना सकता हूँ? हंड्रेड परसेंट आप बना सकते हैं। तो आप फर्स्ट प्रायोरिटी दीजिए कि आप उसमें करिए, क्योंकि फ्यूचर में आपको दोनों करना पड़ेगा। फ्यूचर में वही टिकेगा जिसके पास स्ट्रक्चर्स और BIM दोनों का नॉलेज है। फॉर now try करिए एमटेक अगर आपका जॉब स्ट्रक्चर्स में लगता है। स्ट्रक्चर्स में थोड़े से नंबर ऑफ जॉब्स कम है, आप सबको पता है, इसमें कोई दो राय नहीं है, ठीक है। तो अगर आपका लग जाता है तो मच बेटर है, नहीं लगता है तो BIM और स्ट्रक्चर्स दोनों को सीख के जाएंगे तो आपको बेनिफिट ही होगा, नुकसान कहीं से नहीं होगा, ये फिक्स है, ठीक है। और एक क्वेश्चन भाई इनका आया है, सबेर का आया हुआ है, आप लोग भी अपने क्वेश्चंस कमेंट कर सकते हो गाइस। और सबेर का बोल रहे हैं सर जॉब लगने के चांसेस कितना है? जॉब लगने के चांसेस हंड्रेड परसेंट है। एक मैं आपको कमिटमेंट दे रहा हूं, सबके सामने दे रहा हूं सबेर, आप हमें हंड्रेड परसेंट अटेंडेंस दे दीजिए, हंड्रेड परसेंट आप जो मैं असाइनमेंट्स दूंगा उसको आप कर दीजिए, उसके बाद हंड्रेड परसेंट हमसे गारंटी ले लीजिए, ठीक है, कि सर मेरे को जॉब चाहिए। मैं आपको हंड्रेड परसेंट गारंटी दे देता हूं कि आपको जॉब लगेगी, ठीक है। जॉब नहीं लगी तो मैं अपने यहाँ पर हायर कर लूंगा आपको, वो भी नहीं हुआ तो हम आपको जो भी आपका सीखा होगा उसका जो भी आपका फी होगा टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट कर देंगे। हंड्रेड परसेंट करके तो दिखाओ। सीधी सीधी बात है गाइस कि जिसके जो परफेक्ट होगा उसको कोई कंपनी नहीं रखेगी तो कंपनी का घाटा है, उस आदमी का थोड़ी घाटा है। अभी आपके अकॉर्डिंग जॉब एक बड़ी चीज होगी। हम लोगों ने, मैंने लगभग मेरा आठ साल का एक्सपीरियंस होने वाला है, तो हमें पता है गाइस कि कंपनी का फायदा होता है एम्प्लॉय से, एम्प्लॉय का कोई फायदा नहीं होता। आप कितना लोगे, तीस, चालीस, पचास, साठ, एक लाख, दो लाख, और क्या लोगे? कंपनी आपसे कितना कमाएगी आपको इसका अंदाजा कुछ समय बाद लगेगा। कंपनी आपसे कम से कम दस लाख रुपए कमाएगी तब आपको एक लाख पे करेगी। अगर मिनिमम वेस्ट की बात करोगे एज पर लेबर लॉ तो फाइव परसेंट से टेन परसेंट कंपनी आपको देती है, ठीक है। टेन बहुत बोल रहा हूँ, फाइव ही ज़्यादातर लोग देते हैं, ठीक है। तो आप अगर हंड्रेड परसेंट परफेक्ट हैं, और मैं खुद कमिटमेंट दे रहा हूँ कि जो क्वेश्चन पूछेंगे सब कुछ मेरे नोट से होगा, इससे बड़ी बात क्या हो सकती है। रिकॉर्ड कर रहा हूँ, यूट्यूब पे डालूंगा, आप फिर भेजना मुझे कि सर आपने बोला था आया नहीं, हो ही नहीं सकता, ठीक है। इतना कॉन्फिडेंस कब आता है? जब मेरी कम से कम पच्चीस तीस बैचेस हो चुकी हैं, ठीक है, पाँच सौ से ज़्यादा लड़के सेलेक्ट हो चुके हैं, तो मेरे पास कॉन्फिडेंस है इस चीज़ को लेकर। ओवर नहीं है, फैक्ट है।
ठीक है। आ, भाई इनका क्वेश्चन है कि आ, सर मैं कलवर्ट वगैरह का डिज़ाइन सीखना है। कलवर्ट के लिए ये प्लेटफॉर्म अच्छा नहीं रहेगा दाहिर, ठीक है, क्योंकि ये प्लेटफॉर्म बिल्डिंग से रिलेटेड है। मेरा जितना भी एक्सपीरियंस है बिल्डिंग से रिलेटेड है, मेरी कंपनी जितना भी काम करती है बिल्डिंग से रिलेटेड करती है, ठीक है। हम लोग पूरा का पूरा जो लाइव प्रोजेक्ट भी करते हैं बिल्डिंग का ही करते हैं। तो कलवर्ट के लिए आपको एस ए पी टू थाउजेंड नाम का एक सॉफ्टवेयर है, आता मुझे भी है, ठीक है, बट मैं सिखाता नहीं हूँ अभी के लिए। तो आपको जहाँ पर भी सीखने को मिले S A P two thousand सीख लीजिए, कलवर्ट के लिए बेस्ट है। मैं कर रहा हूँ, ओके, हाँ, इंफ्रास्ट्रक्चर में कर रहे हैं तो आप बिल्कुल आप बी I am में करियर बना सकते हैं। सर मेरा क्वेश्चन नहीं ले रहा, अरे भाई ऐसी बात नहीं है, अरशद अहमद का क्वेश्चन है भाई, कहाँ है, मेरे को दिख नहीं रहा है। अच्छा, अरशद अहमद का क्वेश्चन है कि I am already age thirty working as a site engineer, with will be barrier to get the job as a fresher this is. ठीक है, बिल्कुल भी नहीं, ठीक है अरशद, इसमें क्या होता है, आप कैसे अपने आप को कंपनी को प्रेजेंट करेंगे उस पर डिपेंड करता है। अगर आप कंपनी को इस तरीके से प्रेजेंट करते हैं कि मेरे पास, ठीक है, मेरे पास साइट का इतने साल का एक्सपीरियंस है, आपके पास छह सात साल का आराम से एक्सपीरियंस होगा जहां तक मेरा अंदाज है, तो अगर आपके पास सात साल का एक्सपीरियंस है तो आप सिंपल बोल सकते हैं कि सर मेरे पास सात साल का रियल एग्जीक्यूशन का एक्सपीरियंस है, now I want to move myself in digital platform, और डिजिटल प्लेटफॉर्म पे मैं उन्हीं एक्सपीरियंस को यूज करके बेस्ट से बेस्ट भी मॉडल्स बनाने का प्रयास करूंगा। जब आप इस तरीके की लैंग्वेज यूज करते हैं अपने अच्छे कम्युनिकेशन के साथ, तो आपका पूरा का पूरा एक्सपीरियंस कन्वर्ट हो जाता है बीम के एक्सपीरियंस में। और जब आप इस तरीके से किसी को भी हैंडल कर लिए तो आप ये समझिए कि आपका इंटरव्यू क्रैक हो चुका है। एक लड़का है, अगर आप उसका पॉडकास्ट देखें अरशद तो आपको बड़ा अच्छा लगेगा, विकास श्रीवास्तव करके, उसका सेम केस था, he is also approx to the same thirty, not thirty, maybe twenty eight और ट्वेंटी नाइन में भी। तो आप अगर विकास का देखेंगे तो विकास का भी सेम था, उसको सात साल या छह साल का साइट का एक्सपीरियंस था। उसने यही स्टेटमेंट से अपने आप का करियर चेंज किया। Right now he is taking the sixty five और सेवेंटी थाउजेंड सैलरी पर मंथ, ठीक है। और इससे पहले वो पचास हजार की सैलरी पे थे, बी I am जब उन्होंने स्टार्ट किया तो उन्हें बैक आना पड़ा थर्टी फाइव थाउजेंड पर, बट वन ईयर के अंदर उन्होंने रिकवर कर लिया, सिक्सटी फाइव पे पहुंच गए विद इन अ ईयर, ठीक है। तो ये डिपेंड करता है आप अपने एक्सपीरियंस को प्रेजेंट कैसे करते हो। गाइस ऑल अबाउट जो भी चीज़ बी I am ही छोड़ो, किसी भी इंडस्ट्री में सबसे बड़ी बात है हम अपने आप को एज अ प्रोडक्ट, पूरा दिल पे मत लेना, आप एक प्रोडक्ट हो, अपने आप को मीन्स खुद का जो प्रोडक्ट हो आप उसको जितना बेटर प्रेजेंट कर पाओगे कंपनी के सामने उतना हाई वैल्यूज आपको मिल गया। This is the fact of the industries, ठीक है। जितना आप अपने आप को प्रेजेंट कर पाएंगे उतना ही आप ज्यादा महंगे पैकेज उठा सकते हैं इंडस्ट्री के अंदर से। चलिए भाई, अब आप हैंड रेस करके अपने क्वेश्चंस पूछ लीजिए, कुछ भी क्वेश्चंस आपके डाउट है दिमाग में तो हैंड रेस करके पूछ लीजिए। सुरेश पाल पूछना चाह रहे हैं, ठीक है, यस पाल जी बताइए।
सौरभ पाल, सॉरी सौरभ जी बताइए।
सर मैं ये पूछना चाह रहा था मेरा autocad हो गया है
हम्म
और सर revit भी सीख रहा हूँ सर।
करेक्ट।
तो सर मैं आप ये BIM घर में बैठ के सीखूँ या सर कहीं इंटर्नशिप कुछ मतलब ऐसे फ्रेशर ज्वाइन कर लूँ वो ज़्यादा सही रहेगा?
अगर आपको एज अ फ्रेशर कहीं पे जॉब मिल जा रही है तो वो मेरे ट्रेनिंग से ज्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है। लेकिन अगर आपको जॉब नहीं मिल रही है, ठीक है, तो अगर मेरे से सीख के जाते हो वहां पर बेनिफिट क्या हो जाएगा सौरभ तुम्हें कि यहाँ पर जो autocad, जो तुमने autocad सीखा हुआ है, जो हमने autocad सीखा हुआ है, इनमें डिफरेंस है। क्या डिफरेंस है? यहाँ पर हम लोग समेशन ड्राइंग देखेंगे, वर्किंग ड्राइंग देखेंगे, रेरा के रूल्स देखेंगे, वास्तु के बारे में देखेंगे, इंजीनियरिंग ड्राइंग को देखेंगे, ठीक है। तो ये सारे टर्म्स जो होते हैं, जो तुमने autocad सीखा होगा, मेरा अंदाज है कि जहां तक उसमें सीखा हो तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो नहीं सीखा होगा, ठीक है। तुमने revit के अंदर जो एक्चुअल बीम का मॉडल होना चाहिए उससे रिलेटेड चीजें अगर सीखी हुई है तो जॉब ट्राई करो, मिल जाता तो ठीक, नहीं तो अगर मेरे इंटर्नशिप में आओगे तो सेम हम भी इंटर्नशिप ही कराते हैं दोस्त, ठीक है। और इंटर्नशिप में आपको बड़े बड़े लाइव प्रोजेक्ट्स दे देते हैं और उसमें आप ढेर सारी प्रैक्टिस करते हो और प्रैक्टिस करके आप परफेक्ट होकर कहीं भी जाओगे कोई भी रख लेगा। अभी थोड़ा रखने में मुश्किल होता है लोगों को क्योंकि लोग कॉन्फिडेंस नहीं रख पाते हैं आपके पोर्टफोलियो।
नहीं सर मेरा बोलने का ये मतलब है।
हम्म बोलो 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 सौरभ। हेलो सौरभ, ठीक है कोई बात नहीं, अभी शायद इनकी आवाज़ नहीं आ रही, ठीक है बाद में लेता हूँ क्वेश्चन, तब तक ताहिर का क्वेश्चन ले लेता हूँ। यस ताहिर बोलिए।
सर मैं ये पूछना चाह रही हूँ मेरा सेवन इयर्स का एक्सपीरियंस है रोड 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 इंफ्रास्ट्रक्चर में।
जी करेक्ट
और मैं डिजाइन और इसमें कलवर्ट और ब्रिज डिजाइन सीखना चाह रही हूँ। मेरा एमटेक अभी जस्ट क्लियर हुआ है।
करेक्ट।
तो आप क्या बता पाएंगे ऐसी कोई कोचिंग है या मुझे इसी में ही करना चाहिए या कोई और कोचिंग क्लासेस हो जो ऑनलाइन पढ़ा सकते हैं?
नहीं आपने आपने मास्टर्स किस में किया हुआ है?
एमटेक स्ट्रक्चर्स में किया है।
स्ट्रक्चर्स में किया हुआ। और जो आप अभी तक रोड में काम कर रहे थे वो क्या प्रोफाइल थी आपकी?
स्ट्रक्चर इंजीनियर ही थी मेरी।
स्ट्रक्चर इंजीनियर प्रोफाइल थी। आपने
मगर मैं वहाँ कोऑर्डिनेशन का काम करती थी।
ओके
मगर अब मैंने एमटेक इसीलिए किया क्योंकि एज ए फैमिली सब कुछ देखने के बाद मुझे डिजाइन लाइन में जाना है क्योंकि वहाँ पे ऑफिस टाइमिंग बहुत ज्यादा था एग्जीक्यूशन वगैरह का कोऑर्डिनेशन करना रहता था।
करेक्ट करेक्ट
तो अब डिजाइन सीखना पड़ेगी तो एज ए सॉफ्टवेयर मतलब हम सीखना चाह रही हूँ मैं design.
hmm correct correct don't mind but एक क्वेश्चन पूछूंगा, आपकी सैलरी फिफ्टी के क्रॉस है कि फिफ्टी के पहले है?
फिफ्टी फिफ्टी थी लगभग।
फिफ्टी थी, ओके ठीक है। तो अब आपके लिए यहाँ पर क्या रहेगा ताहिरा कि आप बेटर ये रहेगा कि आप S A P two thousand सीखिए, ठीक है, और उसमें आप करियर बनाएंगे तो आपका जो एक्सपीरियंस है वो कैलकुलेट हो जाएगा, ठीक है। बीम में आप कर सकती हैं बट उसमें एक प्रॉब्लम होगा कि आपका एक्सपीरियंस नहीं कैलकुलेट करेंगे वो, तो आप as a fresher forty thousand thirty five thousand से आपको स्टार्ट करना पड़ेगा। डेफिनेटली बीम में एक बेनिफिट होता है कि आप वर्क फ्रॉम होम भी कर सकते हो फ्यूचर में, ठीक है, बहुत ढेर सारी जॉब मिल जाती है। बट अगर आप एस ए पी टू थाउजेंड सीख के कलवर्ट डिजाइन में ही अपने आप को मूव करें तो मेरे अकॉर्डिंग ज़्यादा आपका करियर अच्छा होगा, ठीक है।
ब्रिज उसमें क्या ब्रिज भी दिखा सिखाएंगे क्या वो?
ब्रिज के लिए आप C S I bridge prefer करिए, एक सॉफ्टवेयर आता है सी एस आई ब्रिज, ठीक है, या फिर मिडास। इंडस्ट्री में इस समय दो सॉफ्टवेयर यूज हो रहे हैं, एक मिडास हो रहा है, एक सी एस आई ब्रिज हो रहा है, ठीक है।
मैं तो इसकी कहाँ कोचिंग मिलेगी, आप ये बता पाएंगे?
मतलब सिखाते तो हम लोग भी हैं बट अभी हमारे पास करंट बैच नहीं है उसकी, ठीक है, तो अभी के लिए नहीं। आप अगर मेरे को देखना पड़ेगा अगर कोई सिखा रहा हो, टू बी फ्रैंक मुझे नहीं पता है, ठीक है। तो यस,
यदि कोई सिखा रहा हो तो मतलब हम उसको पे करके ऑनलाइन।
हाँ तो डेफिनेटली वो वो तो करेंगे ही वो लोग, कुछ ना कुछ तो सर्विस चार्ज होगी उनकी, ठीक है। एंड अगर मेरे पास कोई पहचान का होगा तो मैं definitely I let you know, but right now I don't have anyone कि जिन्हों जिसको मैं रिफर कर सकूँ आपको, गॉट it.
ओके।
क्योंकि इस इंडस्ट्री में एक प्रॉब्लम होती है, फिर किसी भी इंडस्ट्री में प्रॉब्लम होता है, बहुत कम लोग जो प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस जिनके पास है वो सिखाने को आते हैं, ठीक है।
जी
अगर मेरे पास गुरुकुल प्लेटफॉर्म नहीं होता मैं एक बच्चे को नहीं सिखा सकता हूँ। कॉर्पोरेट कॉर्पोरेट मुझे एक घंटे टीच करने का मिनिमम फाइव टू टेन थाउजेंड के आसपास दे देती है पैकेज, ठीक है।
जी
तो अब गुरुकुल तो एक ऐसा प्लेटफॉर्म है कि यहाँ पर तीस बच्चे मिल गए, इसलिए कम फी में भी काम हो जाता है।
जी जी
बट अगर मेरे पास आठ साल का एक्सपीरियंस है और आठ साल का एक्सपीरियंस हो के किसी एक बच्चे को, ये इस चीज़ को कोई माइंड मत करना, किसी एक बच्चे को अगर मैं फाइव थाउजेंड रुपीज़ में पूरे टाइम अगर पढ़ाऊंगा तो मेरा इतना इतना बड़ा इंडस्ट्री का जो एक्सपोजर है, जो जहां पर मुझे five thousand, seven thousand, eight thousand per hours दे रहे हैं, उसको मुझे छोड़ना गलत होगा ना,
जी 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 ठीक है।
ठीक है। तो आपको अगर मैं ऐसे मैं कोई किसी न किसी को रिफर करूंगा जो बल्क में किसी को पढ़ा रहा हो तो वो ज़्यादा बेटर होगा, जिसके पास इंडस्ट्री एक्सपीरियंस हो, ठीक है।
मैं- जी जी। Okay. Thank you so much.
मेरे बिल्डिंग में यही यही ओके जी, मेरे बिल्डिंग में यही बेनिफिट होता है कि मैंने बिल्डिंग्स के बहुत ढेर सारे काम कर रखे हैं, तो मेरा प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस यहाँ पर काम में आ जाता है, ठीक है।
जी
तो इसलिए मैं अब, अब मैं पढ़ाता क्यों नहीं ब्रिज को, मुझे सी एस आई भी जाता है, बट मैंने कोई ब्रिज डिजाइन ही नहीं किया है और बिल्डिंग मैंने बहुत किया हुआ है।
जी। एक्चुअली मेरे को इसीलिए मैं मतलब मेरी एक फ्रेंड है जो आपको अभी ज्वाइन करी हुई है, उसी ने मुझे सजेस्ट किया सजेस्ट किया तो मैं बराबर आपको कॉल भी कर रही थी और मैसेजेस भी कर रही थी, क्योंकि मैं समझ नहीं पा रही थी कि आप पढ़ा क्या रहे हैं और मैं सीखना क्या चाह रही हूँ।
मुझे नहीं किया हो, मुझे नहीं किया हो।
वो आपने जब ऐसा मैसेज किया कि मैं एक मीटिंग कंडक्ट कर रहा हूँ और आप सुन लीजिए, तो इसीलिए मैंने सुना कि आप पूरा बिल्डिंग पे का, काम करते हैं।
अच्छा अच्छा, यस
एक्चुअली मुझे रोड वर्क पे काम सीखना है।
यस यस, मैं डेफिनेटली ट्राई करूंगा, अगर कोई रहेगा तो मैं आपको रिफर करवा दूंगा ताहिरा, ठीक है।
जी, thank you so much.
Okay ji, मोस्ट वेलकम। चलो मोमीन, मोमिन अपना क्वेश्चन पूछ लो दोस्त। हाँ जी, yes Okay ji, most welcome.
Hello yes sir thank you so much sir. Yes sir sir मैं फ्रेशर स्ट्रक्चरल डिजाइनर हूँ। uh, मैं जिस कंपनी में भी काम करता हूँ वो एक्चुअली पीईबी पे करती है काम, ठीक है।
ग्रेट,
जी। एक्चुअली एज अ फ्रेशर होने के uh, होने की वजह से मुझे सोचना भी ज़रूरी है कि आपसे शायद सलाह लूँ कि uh, कौन से फील्ड में करियर अच्छा रहेगा। आप uh, शायद बीम हो सकता है, career in structural steel structure हो सकता है, करियर इन rcc हो सकता है। तो फिर सर एज अ फ्रेशर करके मुझे आप क्या सजेस्ट करेंगे और मुझे कैसा करना चाहिए, आप पूरा प्रोसेस बताएंगे सर प्लीज।
करेक्ट। देखो देखो ब्रदर, आज, आज के टाइम में अगर करियर बनाना है तो मुझे जो, अ, लगता है कि जो करियर ग्रो कर रहे हैं और जो करेंगे वो तीन इंडस्ट्री मुझे बहुत ज़्यादा लगती है, ठीक है। पहली इंडस्ट्री है, ठीक है, इसमें कोई दो राय नहीं कि पहली इंडस्ट्री तो बीम है, क्योंकि बीम में रीजन क्या है कि फॉरेन के प्रोजेक्ट्स इंडिया में हो सकते हैं ना, जहां पर भी ये टर्म आ जाए कि फॉरेन के प्रोजेक्ट इंडिया में होंगे वहां पैकेज अच्छा मिलता है, तो पहली इंडस्ट्री तो बीम है।
जी। जी।
दूसरी इंडस्ट्री है पीईबी। पीईबी जो आप कर रहे हो ना बहुत ज्यादा डिमांडिंग है, ठीक है।
यस।
और पीईबी में आप अगर staad.pro और tekla स्ट्रक्चर्स और tekla स्ट्रक्चर डिजाइनर, ये तीन सॉफ्टवेयर में अपनी पकड़ बना लेते हैं, ठीक है, अपने गुरुकुल में नहीं है, ठीक है, एक अलग से हमने एक वीडियो कोर्स भी उसका बनाया हुआ है, तो आप चाहो तो उसको चेकआउट कर लेना आप, या फिर कहीं से भी सीखो tekla, tekla स्ट्रक्चर डिजाइनर और staad.pro सीख के पीईबी में कोई भी एक फ्रेशर लड़का बहुत अच्छा कैरियर बना सकता है, इसमें कोई डाउट नहीं है। अच्छी बात यह है कि ये दोनों इंडस्ट्री में क्राउड नहीं है, ठीक है, नहीं कोई अगर किसी से पूछोगे, 100 सिविल इंजीनियर से पूछ लो, उसमें से 70 लोग bim नहीं जानते और 100 में से 90 लोग पीईबी नहीं जानते,
जी। जी सर। यस सर, यस, सही बात है सर।
ठीक है। जानना मतलब वर्ड की मैं बात नहीं कर रहा हूं, जानना मतलब नॉलेज, पीईबी का नॉलेज, ठीक है, वर्ड तो सुन लेते हैं, है ना।
यस सर, यस।
और तो ये दोनों इंडस्ट्री तो बहुत ग्रोइंग है, ठीक है।
जी sir.
इसके बाद तीसरी इंडस्ट्री है वो structure engineering है, इसका डिमांड कभी खत्म हो ही नहीं सकता, ठीक है। जितना टाइम आएगा जगह कम होती जाएंगी, हाई राइज बिल्डिंग बनता जाएगा, structure engineering बढ़ता जाएगा। बट structure engineering में एक प्रॉब्लम आ गया है, वो प्रॉब्लम ये है कि आज के टाइम में 100 में से 60 लड़के स्ट्रक्चर्स में मास्टर्स कर चुके हैं। अगर तुम रिसर्च करो, अपने दोस्तों को रिसर्च करोगे तो तुम्हें पता चलेगा कई दोस्त तुम्हारे मास्टर्स के लिए लग गए होंगे या फिर लगेंगे, तुम तो फ्रेशर हो, किसी भी एक्सपीरियंस से पूछोगे तो बहुत ढेर सारे बच्चे स्ट्रक्चर्स के अंदर थोड़ा रस हो गया है। तो बीते लगभग 2 सालों से मैं देख रहा हूं कि स्ट्रक्चर्स में पैकेज कम हो गया है, रीजन वही भीड़ लग गई है, ठीक है।
Yes sir.
तो ये तीन इंडस्ट्री हैं जिसमें कभी भी आप जॉबलेस तो नहीं रहोगे, इसकी मेरी गारंटी है। bim, पीईबी और rcc स्ट्रक्चर मतलब एज ए structure engineer. चौथी इंडस्ट्री जो अभी थोड़ी बढ़ रही है बट अभी समय है, प्रीकास्ट इंडस्ट्री।
ठीक है, तो ये चार इंडस्ट्री बेस्ट हैं। बट मैं बोलूंगा मोमिन, मैं हमेशा लोगों को बोलता हूँ, जैसे मैंने ताहिरा को मैंने सजेस्ट किया ना, उनका एक्सपीरियंस रोड में था, उनका इंटरेस्ट रोड में है, तो उनको उसी में करियर बनाना चाहिए।
जी सर।
आप देखो कि आपका इंटरेस्ट किसमें है, ठीक है।
जी। Yes sir.
अगर आपका इंटरेस्ट है कि मुझे कैलकुलेशन करने में बहुत अच्छा लगता है, मुझे सोम को करने में बहुत अच्छा लगता है, टेंशन फ्री हो के आप स्ट्रक्चर्स में करियर बनाइए, ठीक है। अगर आपको लगता है कि मुझे ट्रसेस बहुत इंटरेस्ट करते हैं, मुझे लगता है steel का कनेक्शंस कैसे हुआ होगा, ठीक है, ये वेयर हाउस कैसे बना होगा, आप पीईबी में करियर बनाइए। आपको लगता है कि मैं बेस्ट से बेस्ट मॉडलिंग कर सकता हूँ, बेस्ट से बेस्ट मैनेजमेंट कर सकता हूँ चीजों का, आप BIM में करियर बनाइए। लेकिन ये तीनों मेरे से डिसीजन लेके आप करियर को मत बनाइए, कोई भी अपने इंटरेस्ट को देखिए, इन तीनों में जिस इंटरेस्ट में आपकी किसी न किसी में तो होगा ही, पक्का है, ठीक है। अगर नहीं है तो फिर civil engineering नहीं है हम लोग, ठीक है।
जी sir. <laughs>
जिसमें आपका इंटरेस्ट हो उसमें आप जाइए। और अगर आप बोलेंगे सर पैसा चाहिए बस और कुछ नहीं, तो भाई BIM से अच्छा पैसा कहीं नहीं है इस समय, ठीक है।
Yes sir, yes.
बाकी तुम डिसाइड करो, खुद से डिसाइड करो, मेरी बात मत मानो, ठीक है। जो डाटा मैं दे रहा हूँ ये डाटा इंडस्ट्री का एकदम प्रूवन डाटा है, इसमें कोई दो राय नहीं, बट इंटरेस्ट तुम्हारा अपना होगा, मैं कैसे इंटरेस्ट बता सकता हूँ,
जी सर, जी। जी सर, जी।
ठीक है। तो decide by your self, ठीक है।
Thank you sir.
ओके जी, चलो ओके जी।
Ji sir, thank you sir.
गाइस आपका Unique Civil हमेशा यूनिक रहेगा, आपके करियर के लिए जो अच्छा होगा मैं वही गाइड करता हूँ। यहाँ पर प्रयास यही रहता है कि आपको जेन्युइन मिल जाए आंसर, और शायद उसी उम्मीद से मोमिन आए थे कि सर जो एडवाइस देंगे वो सही एडवाइस देंगे। तो मैं जजमेंट नहीं देता हूँ, मैं सिर्फ एडवाइस देता हूँ। मैं कभी नहीं बोलता कि आप यही करो, जो आपको इंटरेस्ट हो वो करो, ठीक है। चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं। अ, सौरभ, अ, थे यहाँ पर, अभी माइक ऑन कर रहे थे, अभी शायद नहीं है क्या, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं पुष्कर, अ, पुष्कर जी का, पुष्कर शर्मा जी, पुष्कर शर्मा जी, ठीक है, maybe is not audible now, ठीक है। तब हम मेघराज का क्वेश्चन ले लेते हैं। मेघराज,
हाँ हेलो सर।
यस मेघराज बताइए।
सर अभी बीम BIM में ना revit एमईपी आता है सर, तो सिविल बैकग्राउंड वालों को लेना चाहिए क्या नहीं लेना चाहिए सर?
एमईपी सीखना चाहिए समझने के लिए। कोशिश करो कि अगर आपका revit आर्किटेक्चर, revit स्ट्रक्चर या फिर tekla या फिर नेविसवर्क पे जॉब रहे तो ज्यादा बेहतर है। लेकिन अगर मजबूरी में करना पड़ रहा है तो कोई बुराई नहीं है, क्योंकि कहीं ना कहीं वो आपको फ्यूचर में यूज ही आने वाला है, ठीक है। जब आप
नहीं सर, अभी बीम में एमईपी लेना मैंडेटरी है या नहीं, नहीं ले भी सकते हैं सर?
देखिए, जब आप बीम मैनेजर बनते हैं उस समय पर आपको तीनों का नॉलेज होना चाहिए।
हाँ।
स्टार्टिंग में आपको जरूरत नहीं, ठीक है, क्योंकि बीम मैनेजर कौन है?
हाँ।
बीम मैनेजर जो पूरे प्रोजेक्ट को चेक करेगा। आप आर्किटेक्चर पार्ट को चेक कर लिए, आप स्ट्रक्चर पार्ट को चेक कर लिए, एमईपी पार्ट को कैसे चेक करोगे?
बीम कोऑर्डिनेटर हो तब भी आपको जरूरत पड़ेगी, ठीक है। तो फ्यूचर में आपको जरूरत पड़ने वाली है, इसमें कोई दो राय नहीं है।
हाँ।
हाँ, उसमें आपको मॉडलिंग बहुत डेप्थ में नहीं करने की जरूरत है, आप चेक करने के भी लेवल पर पर्याप्त हो तो भी आपका काम हो जाएगा। लेकिन चेक करना तो चेक करने के लिए ये केबल ट्रे है, ये लेआउट गया हुआ है, ये स्विच गया हुआ है, ठीक है, यहाँ से प्लम्बिंग देंगे, यहाँ प्रेशर बन सकता है, ये तो चेक करना हमें आना ही पड़ेगा ना, ठीक है।
हाँ। हाँ सर।
तो अगर आपको ऐसा मिल गया है कि वो जॉब मिल ही गई है तो कर लो, ठीक है।
हाँ।
पहला ट्राई करना चाहिए कि आर्किटेक्चर या स्ट्रक्चर में हो जाए तो ज्यादा बेटर रहता है।
Okay sir, thank you sir.
okay Okay जी। अ, भाई नेक्स्ट क्वेश्चन पुष्कर शर्मा का ले लेते हैं। पुष्कर शर्मा, आप फिर से माइक को हैंड रेज किए हैं, अगर पूछना जल्दी से पूछिए, नहीं तो फिर हम, हाँ जी पुष्कर बताइए।
Hello good evening sir.
Good evening जी।
Sir actually मैं दो हज़ार इक्कीस का बैच पास आउट हूँ सिविल से।
ओके।
लास्ट टू ईयर से मैं गवर्नमेंट एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहा हूँ, तो मैं क्वालिफाई नहीं हो पाया, तो मैं बीम में ऐसा स्विच करना चाहता हूँ अपना करियर ऐसा।
हाँ, बीम ही आपके लिए बेटर रहेगा।
हेलो
अ, इसमें
सर बीम तो है लेकिन मेरे पास एक्चुअली साइट एक्सपीरियंस नहीं है मेरे पास।
कोई प्रॉब्लम नहीं, साइट का एक्सपीरियंस लगता ही नहीं है।
सर ऐसा फिर हम फ्रेशर इंटरव्यू जाएंगे तो कुछ पूछेंगे हमसे, वो साइट की नॉलेज भी तो होनी चाहिए सर उसकी थोड़ी सी।
क्या पूछेंगे बताओ, साइट की क्या नॉलेज पूछ सकते हैं, इमेजिन करो।
सर ऐसा कुछ हम डिजाइन करते हैं, कुछ डिजाइन जो माइंड में माइंड में रखेंगे कि हमें कैसे एक्सकेवेशन कैसे होगी, अर्थ कैसे होगा, पाइपिंग कैसे आएगी, लेवल कैसे उठेगा, सर्विंग कैसे होगी, तभी हम डिजाइन कर पाएंगे।
हाँ, इसका मॉडलिंग से कोई लेना देना ही नहीं है ना।
सर revit में तो मॉडलिंग ही होती है ना, ऐसा दिखता तो ऑलमोस्ट revit मैं सीख रहा था सर।
जो revit में जो मॉडलिंग है उसका तुम्हारे साइट से क्या अटैचमेंट है वो मुझे बताओ, जो तुम्हें नहीं ना पता हो, तुम्हें जो तुम्हें ना पता हो।
सर यही कंफ्यूजन सर यही कंफ्यूजन थी मुझे, इसलिए आपसे पूछ रहा हूँ, मुझे क्लियर कर दीजिए ये बात आप।
नहीं, ये एकदम हंड्रेड परसेंट फैक्ट है, ठीक है। जो भी लोग आपको अगर डिजिटल प्लेटफॉर्म में बता रहे हैं, अगर आप मुझे मानते हैं तो मैं आपको बता दूं, पीईबी में जॉब करने के लिए, BIM में जॉब करने के लिए, स्ट्रक्चर में जॉब करने के लिए मैंने किया हुआ है, इसलिए प्रूफ के साथ बोल सकता हूं किसी भी साइट की एक्सपीरियंस की जरूरत नहीं है, ठीक है।
ओके।
अगर आपके पास बाय डिफॉल्ट है तो बेनिफिट होगा, ठीक है।
ओके।
अगर कोई, मैं कई जगहों, कई लोगों ने मुझे ऐसा बताया कि सर ये वीडियो में किसी ने ऐसा बताया हुआ है कि बिना साइट के जॉब के आप structure engineering नहीं कर सकते हो। कैसे नहीं कर सकते? लेवलिंग का काम स्ट्रक्चर में कहाँ लगने वाला है, ठीक है भाई। हमको इस आर्किटेक्चर प्लान बन के आएगा, हमको उसकी आगे एनालिसिस करनी है, ठीक है। बीम में हमारी प्लानिंग बन के आएगी, ठीक है। प्रेशर कैलकुलेट करने के लिए मैकेनिकल वाला बंदा हमारे पास है, कनेक्शन के लिए इलेक्ट्रिकल वाला बंदा हमारे पास है, आर्किटेक्चर और स्ट्रक्चर वर्क के लिए हमें कौन से साइट की जरूरत पड़ेगी, ठीक है। इस क्लिप को मैं जरूर यूट्यूब पे डालूंगा, ठीक है। तो ये बिल्कुल मेरे तरफ से निश्चिंत रहो। और दूसरी चीज रही बात तुम जो बोले इंटरव्यू की, ये मैं कमिटमेंट दे रहा हूं, बहुत बड़ी कमिटमेंट की कुछ भी पूछेंगे जो मैं बता दूंगा वही पूछेंगे।
सर एक्चुअली मेरा एक फ्रेंड है, वन फ्रेंड, वो सिस्तारा में काम कर रहा है।
हाँ, किसमें?
Systara S Y S T R R A.
हाँ हाँ, सितारा।
तो वो
हाँ सितारा हम दिल्ली में है और गुड़गांव गुड़गांव में।
हाँ हाँ हाँ
एक्चुअली मैं हरियाणा से ही हूँ मैं।
करेक्ट
तो हाँ तो वो मुझे बता रहा था कि ऐसा ऐसे होता है वो एक्सपीरियंस है मतलब फाइव पाँच साल का एक्सपीरियंस है उसके अंदर। अब वो यूएसए जा चुका है मतलब कंपनी वाले ने यूएसए भेज दिया उसको कंपनी से।
करेक्ट हम्म।
तो वो मुझे अपना एक्सपीरियंस बता रहा था कि ऐसे ऐसे सीखना पड़ता है थोड़ा बहुत साइड की नॉलेज हो तभी कोई इंटरव्यू पूछते हैं वो ऐसा कुछ पूछ बता रहा था वो।
देखो हम जो नोट्स देते हैं उस नोट्स में देखिए साइट की क्या क्या जरूरत होती है वो मैं बता दूं आपको। साइट की जो हमारे हमारे नोट्स में ऑलरेडी है, कोई टेंशन नहीं है, ठीक है। कवर के बारे में पता होना चाहिए आपको, ठीक है, कवर की जरूरत पड़ती है हमें। लैपिंग के बारे में पता होना चाहिए, डेवलपमेंट लेंथ के बारे में पता होना चाहिए, क्रैंक के बारे में पता होना चाहिए आपको, ठीक है।
नहीं नहीं सर वो सब तो पता है मैं गवर्नमेंट प्रिपरेशन कर रहा था तो मैंने सब पढ़ा रखा है वो
बस यही लगेगा दोस्त, यही लगेगा, ठीक है।
सर कितना टाइम पीरियड लगेगा उस बीम सीखने में?
देखिए चार महीने तो टोटल लगते हैं, बट अगर इंटरव्यू के लेवल की बात करेंगे तो आप ढाई से तीन महीने में परफेक्ट हो जाते हो इंटरव्यू के लिए।
ओके। ओके एक्चुअली ना सर मेरा टू एंड दो साल मेरा गैप हो चुका है तो, तो मैं थोड़ा आगे वो इसलिए हूँ।
यही तो, इसीलिए तो हम करते हैं ना, इसीलिए हम आपको सिक्स मंथ का इंटर्नशिप देते हैं, ठीक है। ये प्लान हमारे दिमाग में पहले से था। जो भी लोगों का करियर गैप होता है उनका सबसे अल्टरनेटिव यही है कि वो बीम में करियर बनाए।
हम्म,
रीजन क्या रहता है, सिक्स मंथ का जब मैं इंटर्नशिप देता हूँ तो सामने वाली कंपनी को लगता है अच्छा सिक्स मंथ तो ये काम कर रहे थे एज ए इंटर्न, और जो इंटर्न में जो आपको प्रोजेक्ट कराऊंगा उसका जो पोर्टफोलियो का जो लेवल होगा, ठीक है, आप हमारे यूट्यूब पे देखिएगा बहुत ढेर सारे पोर्टफोलियो मैंने डाला हुआ है, पोर्टफोलियो का लेवल बहुत हाई होगा, ठीक है। आज भी एक प्रोजेक्ट डाला हुआ है, आप देखिए हमारे बच्चे ने किया हुआ है, बेस्ट प्रोजेक्ट है, जी प्लस सिक्स का मॉल आकाश गोपे करके एक लड़का है, ऑलरेडी जॉब में है, ठीक है, डाला हुआ है। तो अब जब हम इतनी इंडस्ट्रियल प्रोजेक्ट्स करा दे रहे हैं आपको, हमारा पोर्टफोलियो कोई कंपनी देखेगी, कंपनी को क्या चाहिए, उसका काम होना चाहिए ना, और उसको जो काम चाहिए वो काम मैं आपको सिखा के भेज रहा हूँ, फिर क्या टेंशन है, ठीक है।
ओके सर thank thank you
दूसरी चीज, आप वहां पर डिस्कस भी नहीं कर रहे हो कि मुझे इतनी ही सैलरी चाहिए, एक लाख ही चाहिए, नहीं भैया एक लाख नहीं चाहिए। करियर गैप वालों को थोड़ा सा, करियर गैप वालों को थोड़ा डाउन होकर स्टार्टिंग करियर करना पड़ता है, इसमें कोई दो राय नहीं है।
sir. सैलरी नहीं।
अगर करियर गैप है, आपको पच्चीस हजार मिल रहा है, आप शांति से छह महीने के लिए कर लो, उसके बाद आप रंग पे आ जाओ, कोई टेंशन नहीं है,
ओके सर.
ठीक है। बोलो बोलो, तुम क्या बोल रहे थे, सैलरी नहीं?
नहीं sir no problem thank you so much sir.
हाँ ओके जी, चलेगा, ठीक है। तो आप बिल्कुल भी बेझिझक रहिए, ठीक है। अगर किसी ने वीडियो बनाया हुआ है उससे पूछिए कि भैया आपको कैसे पता कहाँ पर जरूरत पड़ेगी साइट इंजीनियरिंग के नॉलेज की, मुझे वो आप आंसर दे दीजिए, फिर मैं नहीं बोलूंगा। ये जो बेसिक रिक्वायरमेंट है इसको मैं नॉलेज नहीं बोलता हूँ, ये एज अ सिविल इंजीनियर सबको आता है कि लैपिंग कैसे प्रोवाइड करेंगे, फुटिंग कैसे प्रोवाइड करेंगे, क्रैंक का क्या काम है, ये मैं खुद बताता भी हूँ, ऐसा भी नहीं कि मैं बताता नहीं, मैं खुद बताता भी हूँ ट्रेनिंग में, बट एज अ इंजीनियर आपको भी आता है, बस मैं ब्रशअप कर देता हूँ, ठीक है। क्वेश्चन इरफान का ले लेते हैं भाई, इरफान मोहम्मद।
ठीक है, इरफान अपना क्वेश्चन पूछ लीजिए।
Hello mister Akash, very good evening.
Good evening जी।
या मैं हैदराबाद से बात कर रहा हूँ। अ, मुझे एक्चुअली bim आता है।
ओके, करेक्ट
मैं यूट्यूब से थोड़ा इधर बहुत कुछ सब कुछ सीखा है।
करेक्ट।
अ, बीच में मुझे कुछ करियर गैप भी नहीं है। बिल्डिंग के ऊपर मुझे पूरा एग्जीक्यूशन पूरा नॉलेज है, इंटीरियर और एक्सटीरियर पे पूरा सब कुछ है। मुझे एक रोड मैप चाहिए। मुझे अंदर जाने के बाद या मैं bim मॉडलर के जैसे जा सकता हूँ या bim इंजीनियर जैसा जा सकता हूँ या bim मैनेजर जैसा जा सकता हूँ। मुझे एक क्लैरिटी नहीं थी।
आपका पास आउट ईयर कब का है?
टू थाउजेंड सिक्सटीन है मेरा, बट मुझे revit में एक्सपीरियंस आके थ्री टू फोर इयर्स एक्सपीरियंस है बस उतना।
थ्री टू फोर ईयर का एक्सपीरियंस है revit में आपका, ठीक है।
हाँ हाँ, बस उतना।
उसके बाद आपने क्या किया?
वो थ्री टू फोर एक्सपीरियंस भी मुझे नॉर्मल कंपनीज में है, लोकल जो भी कंपनीज होते रहते हैं ना।
कोई प्रॉब्लम नहीं, ऑन पेपर है ना,
ऑन पेपर बोले तो दो दो साल का ऑन पेपर है। दो साल का मैं फ्रीलांसर भी करता था मैं बाकी के प्रोजेक्ट होता नहीं ना।
वो कैलकुलेट नहीं होगा, नहीं।
नहीं तो मैं टू इयर्स का रख ले सकता ना शायद।
हाँ, या फिर मैनेज कर लो कहीं से एक्सपीरियंस, ठीक है, बोलना नहीं चाहिए मुझे बट फैक्ट है, ठीक है।
ओके। हाँ
तो आप मैनेज कर सकते हो तो कर लो, ठीक है। <coughs> अगर आपके पास चार साल का एक्सपीरियंस आप अरेंज कर लेते हो, ठीक है, आप डायरेक्ट कोऑर्डिनेटर की प्रोफाइल के लिए अप्लाई कर सकते हो, ठीक है।
हाँ हाँ। Okay.
Coordinator is equivalent to manager, ठीक है।
ओके।
तो आप कोऑर्डिनेटर और कोऑर्डिनेटर की प्रोफाइल पर अगर आपको शॉर्ट लिस्टिंग नहीं आ रही है तो बीम इंजीनियर की प्रोफाइल पर आप स्टेप कर सकते हो। इसमें थोड़े से कॉन्सेप्ट्स पे जाओ, जैसे कि एक स्कैन टू बीम को स्ट्रॉन्ग कर लीजिए आप, ठीक है।
ओके। ठीक है। या।
एक आप कैट टू बी आपको आता ही होगा जहां तक उम्मीद है मेरी, ठीक है, कैट टू बी आपको आता ही है।
हाँ हाँ। हाँ।
इसके बाद थोड़ा सा बी I am three sixty का नॉलेज ले लीजिए, ठीक है।
ओके।
थोड़ा सा एल ओ डी का नॉलेज ले, थोड़ा मतलब डेप्थ में, ठीक है, एल ओ डी का नॉलेज ले लीजिए। और थ्री डी तक तो आपको आता ही है, four D, five D, six D, seven D का नॉलेज अच्छे से ले लीजिए, मतलब नेवी स्टॉक।
हाँ। ये एलओडी का थ्री फिफ्टी तक ही चलता है ना हमारे इंडिया में? फोर हंड्रेड
अभी जो इंडिया की कंपनी वो तो एल ओ डी थ्री फिफ्टी तक करती है, बट जो बाहर की कंपनी जो इंडिया में कर रही है वो फोर हंड्रेड और फोर फिफ्टी और फाइव हंड्रेड तक भी कर रही है, ठीक है।
हाँ। अच्छा अच्छा। ओके।
जो बड़ी कंपनियां हैं, जैसे कि मैं अगर रैमबॉल की बात करूं, एईकॉम की बात करूं, उनके लेवल की बात कर रहा हूं, ठीक है।
हाँ हाँ। अ, मुझे आपके पास पूरा एक प्रोजेक्ट सीखने से पूरा मुझे बीईपी का पूरा सब कुछ एग्जीक्यूशन प्लान पूरा चाहिए।
मेरे मेरे अकॉर्डिंग आपको गुरुकुल ज्वाइन करने की जरूरत नहीं है,
ओके।
ठीक है। आप क्योंकि आप ऑलरेडी एक चार साल काम कर चुके हो, ठीक है। तो अगर आप करोगे तो आपका एक तरीके से टाइम ही जाएगा।
हाँ हाँ।
इसके जगह पे हम आपको एक हमसे ले लीजिएगा, हम आपको दे देंगे एक स्टेप्स है कि क्या क्या टॉपिक्स आने चाहिए, ठीक है।
ठीक।
आप उसको मजबूत कर लीजिए उन टॉपिक्स को, और आप जाइए इंटरव्यू दे के आइए। बीम इंजीनियर, बीम कोऑर्डिनेटर के इंटरव्यू में उसके बाहर से नहीं पूछेंगे, ठीक है, ठीक है।
That's a good question.
यस, बोलिए,
लेकिन आपके जरिए से मैं कुछ ले लिया तो मुझे कुछ आप तरफ से रास्ते भी मिलते हैं ना इंटरव्यू में कैसे जाने का।
आपके ऊपर है, अगर आप रेडी हो तो मुझे क्या प्रॉब्लम है, ठीक है।
या या या।
But what I am saying is not compulsory for you, ठीक है, बट जैसे कि अभी यहाँ पर मोबिन है या फिर सुमित है या फिर ये लोग जो एक्सपीरियंस नहीं है उनको तो करना ही करना पड़ेगा।
श्योर श्योर।
बट ऑलरेडी यू जब done the three to four year तो आप कोऑर्डिनेटर के प्रोफाइल के लिए एलिजिबल हो ऑलरेडी, क्योंकि तीन साल में कोऑर्डिनेटर की प्रोफाइल के लिए एलिजिबिलिटी आ जाती है।
हाँ। ओके। ठीक है।
ओके जी, चलो <coughs> Okay ji, most welcome.
Thank you very much.
Now अच्छा जी, अच्छा सोनार, अच्छा सोनार भाई, हाँ जी,
हेलो सर. सर मेरा क्वेश्चन ये था कि अभी फिलहाल इंडस्ट्री में revit स्ट्रक्चर ज़्यादा यूज़ हो रहा है या tekla स्ट्रक्चर, मतलब हमारा फोकस ज़्यादा किस में होना चाहिए?
अच्छा क्वेश्चन है। ठीक है, देखो जो छोटे लेवल की कंपनियां हैं, छोटे लेवल कंपनियां मतलब मिड लेवल की, वो कंपनियां यूज कर रही हैं revit स्ट्रक्चर को। ठीक है, जिस कंपनी का बजट ज्यादा है, जो कंपनी एमएनसीज है, वो यूज कर रही है tekla स्ट्रक्चर्स। उसका भी रीजन बता देता हूँ आपको। tekla स्ट्रक्चर्स जो सॉफ्टवेयर है उसका जो प्राइस है, मीन्स जो कंपनी परचेस करती है टेन लाख का है, एक सॉफ्टवेयर दस लाख का है। ठीक है, कंपनी में कम से कम दस एम्प्लॉय तो होते ही हैं एक प्रोफाइल पे, तो एक करोड़ का जिसका बजट होगा सॉफ्टवेयर हर साल खरीदने का, वो यूज करती है tekla. और revit जो सॉफ्टवेयर है ये वन लाख एट्टी थाउजेंड का है। ठीक है, तो ये कौन करेगा, ये मिड लेवल की कंपनियां revit को यूज करती हैं। अब वो लोग सर स्मॉल स्केल वाली कंपनियां ज्यादातर autocad पे ही अपना वर्क करना प्रीफर करती हैं। तीन जो ऑटो, ये देखो अगर डिटेलिंग में थोड़ा सा और डेप्थ में चला जाता हूँ, डिटेलिंग के लिए इस समय मार्केट में तीन सबसे बेहतरीन सॉफ्टवेयर हैं। एक सॉफ्टवेयर है revit स्ट्रक्चर जो सबसे बेसिक लेवल का है। उसके बाद एक सॉफ्टवेयर आता है एडवांस steel करके, मे बी आपने सुना हो, एडवांस steel है जो कि मिड लेवल का काम करता है, और डिटेलिंग का सबसे बड़ा या बोलो कि डिटेलिंग का बाप जो है वो tekla स्ट्रक्चर्स है, उससे बेटर नहीं है कोई। Clear Sonar?
Yes sir, thank you.
Okay जी, चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन विजय नंद का है। यस विजय नंद जी बताइए, और किसी क्वेश्चन हैंड रेज करके फटाफट रखिए, इंडिविजुअल क्वेश्चन आपका सॉल्व करेंगे।
हेलो हाँ hello sir.
Yes sir, yes yes Vijay Nand,
Sir मेरा एम टेक ट्वेंटी फर्स्ट में ख़त्म हुआ सर।
twenty first okay,
हाँ एम टेक इन स्ट्रक्चर में।
hmm
सो मैं तभी etabs और सैप सीख सी, सीखा था कॉलेज में ही।
correct,
और उसके बाद में मेरे को गवर्नमेंट में इंटरेस्ट था तो गवर्नमेंट में प्रिपेयर होने के लिए मैं, मैं उसमें खुद पढ़ा। सो अभी क्या है मेरा गैप हो गया सर। सो मेरा अभी इसमें कंटिन्यू करूँ क्या etabs में या बी में स्ट्रक्चरल डिजाइनिंग में?
हाँ, अगर आपने इंटरव्यू दिया हो, अगर कोई इंटरव्यू दिया हो तो आपने देखा होगा या फिर महसूस किया होगा या फिर शॉर्ट लिस्टिंग के बेस पे आपने अगर जज किया हो तो आपकी सीवी शॉर्ट लिस्ट नहीं हो रही होगी, और अगर शॉर्ट लिस्ट हो रही हो तो वहां पर वो लोग ज्यादा एंटरटेन नहीं कर रहे होंगे आपको, ऐसा है?
नहीं सर मैं कौन सा भी कंपनी में अभी इंटरव्यू नहीं दिया मैं अभी साइट हाँ सर वो मैं कंप्लीट करने के बाद सीधा डायरेक्ट गवर्नमेंट प्रिपरेशन में गया सर।
अच्छा, इंटरव्यू ही नहीं दिया। हाँ, ओके
सो फील्ड नॉलेज भी ज़ीरो है as a engineering.
okay, हाँ,
So completion होने के बाद एमटेक में ज्वाइन किया एमटेक खत्म होने के बाद अभी गवर्नमेंट में प्रिपेयर हुआ है ना।
आपने फिर एंट्री ही नहीं दिया उसमें, कुल मिलाकर कभी गए ही नहीं इंडस्ट्री में।
हाँ हम्म।
ठीक है, देखिए इंडस्ट्री में जाने के लिए आप ऑलरेडी आप एलिजिबल हो स्ट्रक्चर्स के लिए, इसमें कोई दो राय नहीं है। ठीक है, आप चाहो <coughs> तो स्ट्रक्चर के बेस पे अपने करियर को स्टार्ट कर सकते हो। It is going to take time, ठीक है, आपको आराम से छः महीने आठ महीने का आराम से टाइम लगेगा, ठीक है।
हाँ।
और क्योंकि उसमें कंपनियां कम प्रीफर क्यों करेंगी, क्योंकि आपका एक तो गैप हो गया है, ठीक है। दूसरी चीज़ जो आपने etabs सीखा होगा कॉलेज बेसिस पे, मुझे अंदाजा है कि किस लेवल पे कॉलेज में रहता है, ठीक है, तो वो इंडस्ट्री से बिल्कुल मैच नहीं करता।
हाँ सर। हाँ हाँ सर।
वो बस ऐसे समझ लो जैसे यूट्यूब का दो चार वीडियो देख लिया हो,
हाँ सर, ऐसा ही हो गया सर अभी मेरा हालत।
क्योंकि जो एमटेक के लेवल का जो इंटरव्यू होता है उस इंटरव्यू में पूछा जाता है सेकेंड ऑर्डर एनालिसिस, उस इंटरव्यू में पूछा जाता है पुश ओवर एनालिसिस का इफेक्ट क्या है, पी डेल्टा इफेक्ट करते क्यों है, टाइम हिस्ट्री एनालिसिस है क्या।
हाँ। हम्म,
अब ये सारे क्वेश्चंस का कोई लेना देना ही नहीं है जो आपने सीखा हुआ है।
हाँ सर। हाँ सर, पूरा रिबॉन्ड होके जाता सर सिर के ऊपर।
<laughs> हाँ, ठीक है, तो एक तरीके से आप उसमें फ्रेशर ही अपने आप को मानिए तो ज़्यादा बेटर आंसर रहेगा इसका। और दूसरी चीज़, अगर आप चाहें तो अगर आपको स्ट्रक्चर्स में एकदम बढ़िया से इंटरेस्ट है, ठीक है, तो फिर मैं मना करूंगा कि आप बीआई में मत जाइए, आप स्ट्रक्चर्स में टाइम लीजिए, एक साल लगे लगने दीजिए।
हाँ सर। हाँ।
लेकिन अगर आप चाहते हैं कि सर मुझे अभी तुरंत करियर स्टेब्लिश करना है अपने, तो बीआईएम में क्विक जॉब लग जाएगी, ठीक है।
हाँ।
क्विक जॉब मतलब आप तीन से चार महीने दे दिए, आपकी जॉब पक्की लग जाएगी, ठीक है।
हाँ।
तो आप इसमें जॉब स्टार्ट कर लीजिए और बैकग्राउंड में अपने स्ट्रक्चर्स को स्ट्रॉन्ग करके, मेरा एक स्टूडेंट ऐसा कर रहा है ऑलरेडी, स्ट्रक्चर्स को इंट्रोस कोई लाइक स्ट्रॉन्ग करके आप दोनों का मिक्स जॉब करिए आगे।
हाँ। हाँ सर, अ- अगर मैं, मेरा एक और एक क्वेश्चन है, अगर मैं अभी बीम सीखा हूँ सर अभी आपके इसमें गुरुकुल कॉलेज इसमें अकेडमी में, तो मैं अभी बाद में अभी मेरे को जॉब लग गया, मेरे करियर स्टार्ट हो गया, बाद में मैं as a structure engineer apply कर सकता हूँ ना सर?
करेक्ट करेक्ट, हाँ
अभी साइड साइड में अप्लाई, मैं साइड साइड में सीखा हूँ बोले तो etabs.
बिल्कुल कर हाँ, अरे सीधी सीधी बात है, हमने हटा दिया, ये एक्सपीरियंस ही हटा दिया। सीवी जब चेंज होती है, जब हमारी हम सीवी शॉर्ट लिस्टिंग का एक तरीका होता है, एटीएस फ्रेंडली होते हैं, जो आपकी सीवी होती होगी ना, वो अभी आप अप्लाई करेंगे तो जल्दी शॉर्ट लिस्ट नहीं होगी, उसकी टेक्निक होती है।
हाँ सर। हाँ।
तो उसके टेक्निक में हम आपको सिखाते हैं क्लास में कि जिस चीज़ की रिक्वायरमेंट कंपनी के पास है सिर्फ उतनी स्किल्स को रखो, कंपनी को कंफ्यूज मत करो, ठीक है।
हाँ। हाँ हाँ हाँ।
कंपनी को दिखाओ कि उनको tekla चाहिए ना, तब मैं पता क्या करता हूँ, मैं तब revit हटवा दूंगा आपका, नेविसवर्क हटवा दूंगा, केवल tekla, तुरंत शॉर्ट लिस्टिंग आती है।
हाँ हाँ हाँ।
इसको बोलते हैं एप्लीकेंट ट्रैकिंग सिस्टम को ट्रेस करने का मेथड, ठीक है। तो वो एक बड़ा लंबा मेथड है, कई लोग जानते होंगे, अप्लाई खूब करते होंगे, अप्लाई शॉर्ट लिस्टिंग ही नहीं आती है, फिर आती है तो केवल फेक कॉल आएंगे, रियल वाले कॉल नहीं आएंगे। रीजन रहता है एटीएस फ्रेंडली रिज्यूम, ठीक है।
हाँ हाँ।
तो वो एक अलग से चीज़ है कि इसमें आपको मैं खुद ही बोलता हूँ कि जिस चीज़ की जरूरत नहीं उसको हटा दो। तो आप क्या कर सकते हो, अभी बीम में एंट्री कर लीजिए, बैकग्राउंड में स्ट्रक्चर सीखिए, ठीक।
ओके।
मेरी खुद की स्ट्रक्चर्स की इंटर्नशिप चलती है चार महीने की, ठीक है, बहुत डेप्थ में होती है, जिसे मैं बीआईएम की डेप्थ की बात कर रहा हूँ, ऐसे ही स्ट्रक्चर्स की चलती है, बट अभी उसकी बैच फुल है, तो अभी नेक्स्ट बैच टाइम लगेगा थोड़ा सा, उसको भी आप कर सकते हैं फ्यूचर में।
अभी स्ट्रक अभी स्ट्रक्चर में है ना सर।
लेकिन अभी हाँ बोलिए बोलिए बोलिए, आप बोलिए।
हाँ सर। स्ट्रक्चर में है ना सर, अभी कंप्लीट अभी मेरा इंटरेस्ट हो सभी कैलकुलेशन करने में बहुत इंटरेस्ट होता है सर सभी का, अभी एनालिसिस करने का वो सभी, तो उसमें करना बोले तो मैं अभी सीखा हूँ ना सर etabs अभी कॉलेज में इसमें ओ लेवल में मेरे को क्या अभी आपका इसमें से एडवाइस क्या है, अभी अ, वो उसमें इस अभी अ, दूसरा वीडियो वीडियो देख के उसमें बुक्स वगैरह पढ़ के उसमें ही स्ट्रांग करना पड़ता।
हम्म कर आप एक, आप अगर स्ट्रक्चर्स में एकदम पैशनेट हो तो आप क्या करो कि हमारा एक Unique Civil ऐप पर एक 180 घंटे का ऑल इन वन करके एक कोर्स है, ठीक है, उसको पढ़ लीजिए।
हाँ सर। हाँ सर।
और एक बुक आती है डॉक्टर वी एल शाह की, ठीक है, आपको लगेगा तो हम लिंक भिजवा देंगे, या फिर मेरे वीडियो के किसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखोगे पहली लिंक मैं वही डालता हूँ, क्योंकि स्ट्रक्चर इंजीनियर के लिए उससे अच्छी बुक हो ही नहीं सकती, ठीक है।
हाँ।
डॉक्टर वी एल शाह की G plus three illustrator manual building की डिजाइन बुक है वो, एक उसको पढ़ लीजिए। एक मेरा all in one course one eighty hours का है।
ओके।
स्ट्रक्चर्स में कैरियर के लिए बहुत ज्यादा सफिशियंट है उतना कंटेंट, ठीक है, अगर आपको स्ट्रक्चर्स में करना है तो ठीक है, क्योंकि आपने बोला इंटरेस्ट है, इंटरेस्ट है तो फिर आप उसी को करो।
ओके। हाँ वही सर अभी मैं हाँ हाँ सर। वही सर अभी क्या है इंटरेस्ट उसमें है तो अभी कैसा म, म, अभी आप ये बोलो ना अ, अभी जब अभी फाइनेंशियल में उतना क्या अभी घर में प्रॉब्लम है बोले तो बीम में सेट होना ही पड़ता सर, बाद में साइड में ये एक इन स्ट्रक्चर में ज्वाइन होके।
हाँ करेक्ट। साइट पर तो जाना ही नहीं है, साइट पर जाना मतलब अभी अभी के लेवल में मैं बताऊँ तो साइट पर क्या हो रहा है, अगर आपको आपने हकीकत पता नहीं देखा है कि नहीं, हमारे पास बच्चे हैं रात को 10 बजे 11 बजे वापस आते हैं, सुबह 7 बजे से 8 बजे शिफ्ट होती है।
हाँ हाँ सर।
<coughs> इस तरीके की कंडीशन है, ठीक है। तो मेरे अकॉर्डिंग तो उस पर जाना समझदारी नहीं है। हाँ बाद में कुछ हालात सही हो, कुछ एक प्रोफेशनल जॉब की तरह उसको देखा जाए। अभी पता है क्या हो गया है, साइट पर जो लड़का like means as a engineer काम कर रहा है वो इंजीनियर नहीं रहा, ठीक है।
हाँ।
अभी मैं बताऊं तो साइट इंजीनियर पता है क्या काम करने पे किस लेवल पे कॉन्ट्रैक्टर ने ला दिया उनको, कि वो कितने ट्रॉली मटेरियल आया, मटेरियल को नोट डाउन कर रहे हैं डायरी पे। ये हमारा लेवल नहीं हो सकता एज ए इंजीनियर, ठीक है।
हम्म हम्म हम्म,
इसको बढ़ाना पड़ेगा। इसको बढ़ाने का सबसे अच्छा तरीका क्या है कि हम उस काम को करें ही ना।
ओके।
जब करेंगे नहीं तो उनको समझ में आ जाएगा कि ये काम एक ट्वेल्थ पास बच्चे या फिर हाई स्कूल पास बच्चे का है, हमारा नहीं है कि हम मटेरियल काउंट करते बैठे, हम मटेरियल को एस्टिमेट करते हैं, ठीक है। और भी बहुत बुरे बुरे कंडीशन है, अभी उसमें डिस्कस नहीं करते, बट आपके लिए अच्छा रहेगा कि आप <coughs> स्ट्रक्चर्स में करियर बनाइए, अगर आप पैशनेट हो तो बिल्कुल आप जाइए उसके लिए।
हम्म, ओके अगर अभी अभी सर बीम में अभी कंटिन्यू किया तो टाइम मिलेगा ना sir side by side structure सीखने के लिए?
बिल्कुल, वो मुझे सिर्फ पाँच घंटे चाहिए बीम के लिए, आपकी कैपेबिलिटी कितने घंटे की आप जानो, ठीक है।
हाँ हाँ हाँ।
मुझे पाँच घंटे बीम के लिए लगता है, उतना आप निकाल दीजिए, उसके बाद अपना काम करिए, मुझे कोई टेंशन नहीं, ठीक है।
Thank you so much sir.
Okay ji, most welcome. ठीक है, शिवम अ, कुछ क्वेश्चन पूछना चाह रहे हैं, शिवम सोनी जी। शिवम, हाँ जी।
अ, सर मैं कटनी डिस्ट्रिक्ट से हूँ।
हम्म।
मेरा क्वेश्चन ये था सर कि which job is best BIM और स्ट्रक्चर?
<coughs> आपने डिग्री किया हुआ है?
Yes sir, I am civil engineer, BTech civil.
वो तो civil engineer, BTech civil.
Ji.
Pass out year कब का है आपका?
ji. 2023 सर, और करेंटली अभी मैं जॉब भी कर रहा हूँ as a quality control engineer.
Okay, don't mind, but हो सके तो क्वालिटी कंट्रोल से बाहर आ जाओ, ठीक है।
जी।
अब आ, क्या बोलते हैं, उसका रीज़न बहुत बड़ा है, ठीक है, हम मेरा एक्सपीरियंस बताता है कि मत करो, ठीक है, और क्योंकि उसमें कुछ ऐसा सीखने को नहीं मिलेगा आफ्टर फाइव टू सिक्स मंथ, ठीक है।
जी सर।
अब दूसरी चीज आती बात कि आ, क्या बोलते हैं, स्ट्रक्चर्स करूँ या बीम करूँ, तो अपने इंटरेस्ट को देखो शिवम कि मेरा इंटरेस्ट बिल्डिंग मटेरियल में है, बिल्डिंग मैनेजमेंट में है, ये एक पलड़ा है, ठीक है, या फिर क्रिएटिविटी में है, ये एक पलड़ा है। दूसरा पलड़ा है कि आप मैथमेटिक्स कैलकुलेशन को बहुत पसंद करते हो, जिसमें आप सोम को पसंद करते हो, rcc को पसंद करते हो। फैंसी वर्ड मत सोचो कि नहीं नहीं ये फैंसी है तो इसी में जाना है, नहीं, आप दिल से पूछो अपने से कि मेरा कैलकुलेशन में ज्यादा इंटरेस्ट है, क्योंकि structure is all about calculation, ठीक है। अगर आपका इंटरेस्ट उसमें है तो गो फॉर दैट।
यस सर।
अगर आपका इंटरेस्ट है क्रिएटिविटी में, आप अपने आप को आर्टिस्ट की तरह महसूस करते हैं, आप समझते हैं कि मैं चीजों को मैनेज बहुत अच्छा करता हूँ, इस तरह का अगर आपका इंटरेस्ट है तो फिर आप क्या बोलते हैं, बीम के अंदर जा सकते हैं। कुछ लोगों का इंटरेस्ट दोनों में होता है, ठीक है, और वो बाद में बहुत अच्छा करते हैं।
जी।
तो अगर आपका दोनों में है तो कोई टेंशन नहीं है, आप बीम से अपने करियर को स्टार्ट करिए, बाद में स्ट्रक्चर्स भी स्विच कर लीजिए और दोनों मिला के बहुत बड़ा करियर बनता है, ठीक है।
जी सर। अ, सर जैसे अपन as a BIM engineer, BIM modeller job कर रहे हैं, तो उसके बाद एज अ स्ट्रक्चर भी जॉब कर सकते हैं उसी में सर, क्योंकि bim में स्ट्रक्चरल भी एक पार्ट होता है।
बिल्कुल कर सकते हैं, हाँ, बीम स्ट्रक्चर्स मॉडुलर होते हैं ना, ठीक है, तो आप बिल्कुल कर सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत ही नहीं, ठीक है।
यस सर। और अ, सर अगर जैसे आपकी ट्रेनिंग ज्वाइन की हमने, फोर मंथ्स की ट्रेनिंग, उसके बाद अगर हमारी जॉब नहीं लगती तो?
हाँ करेक्ट, तो कोई दिक्कत नहीं है, आप फिर से प्रयास करिए। अच्छा, मतलब मेरे सिखाने के बाद, ठीक है, मेरे सिखाने के बाद जॉब ना लगे ऐसा हो नहीं सकता है, इसकी मैं गारंटी देता हूँ।
जी जी।
बट कैसा सीखना है वो मेरे हिसाब से सीखो, ठीक है।
जी सर। और सर क्लास की क्लास टाइमिंग क्या रहेगी?
गेस्ट लेक्चर नहीं अटेंड करना है। Morning seven to eight thirty,
मॉर्निंग में seven to
seven to eight thirty,
one one point three hour, one and half hour.
yes, नहीं नहीं, वन एंड हाफ आवर्स। इसका कैसा होता है, इसका प्रोसेस कैसे है, वन पॉइंट फाइव आवर्स लाइव रहेगा, <coughs> वन पॉइंट फाइव आवर्स रिकॉर्डिंग रहेगा, ठीक है, और दो घंटे की प्रैक्टिस सेशन रहेगी।
जी। जी।
इत
प्रैक्टिस सेशन की टाइमिंग क्या रहेगी सर?
वो आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। मैं डेली आपको प्रोजेक्ट्स दूंगा, बट डेली चेक करूंगा तो डेली करके आना पड़ेगा।
अ, सर मतलब लाइव क्लास जो है मॉर्निंग में सेवन टू एट थर्टी रहेगी ओनली।
वो डेढ़ घंटे का, यस यस,
एक्चुअली क्या है, जहाँ पे मैं जॉब करता हूँ तो टेन टू फोर वहाँ पे जाना पड़ता है मुझे।
बहुत अच्छा है, तो बहुत अच्छा टाइमिंग है टेन टू फोर।
जी।
टेन टू फोर का टाइमिंग, तब तो आपके लिए बहुत अच्छा होगा, आपको इवनिंग में भी टाइम मिल रहा है, मॉर्निंग में भी टाइम मिल रहा है।
जी सर, वही है।
ठीक है, तो जॉब का टेंशन नहीं है, जॉब तो मतलब ये तो दिमाग में ही मत लाओ, ठीक है, मेरे बस जो मैं बोल रहा हूँ उतना करके दिखाओ बस।
जी। जी सर।
ठीक है, तो जॉब का तो मैं मैं खुद टेंशन नहीं ले रहा हूँ तो तुम क्यों ले रहे हो?
आप जो सॉफ्टवेयर सिखा रहे हैं उसके अलावा और अदर कुछ चीज़ों की जरूरत होती है क्या इसमें, जैसे बीवीएस हो गया या फिर और अदर?
जो जो जरूर जो जो जरूरत पड़ेगी वो सब तुम सॉफ्टवेयर को एक तरफ रख दो, सिलेबस को एक तरफ रख दो, जो जो जरूरत पड़ेगी वो मैं सब सिखाऊंगा।
जी। जी जी। जी सर। और जो अदर सॉफ्टवेयर होते हैं सर मैनेजमेंट के लायक है, एम एस प्राइम वगैरह वगैरह।
लगेगा ही नहीं, जिस दिन लगेगा उस दिन मैं सिखा दूंगा, बट लगेगा ही नहीं।
जी। जी सर। जी।
जिस प्रोफाइल की तैयारी मैं करवा रहा हूँ वो प्रोफाइल है बीम इंजीनियर की, बीम मॉडुलर की, और बीम स्ट्रक्चर मॉडुलर की, बीम कोऑर्डिनेटर की, बीम मैनेजर की।
जी। जी। जी।
इनके लिए जो जो लगता है वो सब कुछ मैंने ऐड कर रखा है।
और सर स्ट्रक्चरल के लिए एक सॉफ्टवेयर और होता है staad.pro, तो उसकी नीड नहीं होती क्या सर?
हाँ। आ, नहीं, स्ट्रक्चर्स में स्ट्रक्चर्स पूरी प्रोफाइल अलग हो गई ना भाई।
जी। और इसमें revit स्ट्रक्चर तो सीख रहे हैं अपन।
हाँ, revit स्ट्रक्चर और revit staad.pro से कोई लेना देना ही नहीं है।
जी।
revit स्ट्रक्चर का काम होता है थ्री डी डिटेलिंग करना, और staad.pro का काम होता है एनालिसिस करना।
जी। जी।
एनालिसिस और डिटेलिंग पूरा अलग है, पहले एनालिसिस हो जाती है तब उस फाइल की डिटेलिंग होती है।
जी सर।
समझ गए?
जी।
चलो, क्लियर है सब कुछ कि और भी कोई डाउट है पूछो आराम से, कोई दिक्कत नहीं।
ओके सर।
चलो चलो भाई, अभी नेक्स्ट क्वेश्चन किसी और का बचा हुआ है? <coughs> डायरेक्ट माइक ऑन कर लीजिए अगर किसी का क्वेश्चन बचा हुआ है तो।
सर मैं और एक क्वेश्चन करना चाहता हूँ।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
Sir BIM engineer as well as structural engineer career कैसा, मतलब कैसा कोऑर्डिनेशन होगा? अ, मान लो अभी मैं फर्स्ट ईयर एमटेक में भी हूँ, साथ ही साथ मेरा पीईबी में भी है, और अ, अगर करियर करना चाहेंगे तो बीम इंजीनियर है और स्ट्रक्चरल इंजीनियर का कैसा लिंकिंग रहेगा जॉब में?
लिंकिंग स्टार्टिंग में जरूरत नहीं पड़ती लिंकिंग की, लिंकिंग की जरूरत पड़ती है हायर लेवल पे, जब भी मैनेजर आप बनते हो। ठीक है, एक मैनेजर को पूरा प्रोजेक्ट हैंडल करना पड़ता है। ठीक है, बीम इंजीनियर को एक स्पेसिफिक वर्क दिया जाएगा, तो जब स्पेसिफिक वर्क आपको दिया जाएगा तब आपका एक्सपीरियंस वाला ज्यादा काम में नहीं आएगा।
जी।
<coughs> लेकिन जब आप पूरा पूरा का पूरा ही डील कर रहे हो, ठीक है, तो आप मैनेजर की प्रोफाइल पर हो, ठीक, कंस्ट्रक्शन मैनेजर या फिर बीम मैनेजर की प्रोफाइल पर हो, तो वहां पर आपको बहुत हेल्प करता है। हर एक आदमी चाहता है, जैसे कि आपके घर में अगर कोई एक मुखिया है, मुखिया इन द सेंस जो आपके घर का गार्जियन है, ठीक है, आप चाहते हो कि गार्जियन जो आपका हो वो बराबर देखे चीजों को, पसंद करोगे ना ऐसा गार्जियन, ठीक है, पार्शियलिटी ना करे, है ना।
जी। जी। यस।
तो वही चीज होता है बीम मैनेजर की प्रोफाइल पे, जहां पर हर चीज का नॉलेज आपको चाहिए।
ठीक है, अगर आपका गार्जियन ऐसा है जो अभी करंट के यूथ को समझ ही नहीं पा रहा है तो कनेक्टिविटी छूट जाती है।
जी सर।
जनरली आपने देखा हो तो कनेक्टिविटी एक जो छोटा बच्चा है और एक बड़े में अंतर हो जाता है, उनके बीच में कनेक्टिविटी नहीं बना पाते वो। लेकिन अगर कोई ऐसा है जो जानता है कि इस एज के बच्चों को उससे क्या बात करना चाहिए और उस वे से चाहिए वो उसको क्या बात करना चाहिए, अच्छा कनेक्शन चलता है। तो अभी जरूरत नहीं पड़ेगी उसकी, आपको जरूरत पड़ेगी तीन साल बाद।
जी सर, लेकिन सर शुरुआत में करियर करते वक्त BIM से स्टार्ट करना चाहिए या फिर स्ट्रक्चर से स्टार्ट करना चाहिए?
देखिए, किसी भी मॉडल को बनाने का स्टेप बता देता हूं, आप खुद डिसाइड करना। किसी भी मॉडल को बनाने का पहला स्टेप होता है प्लानिंग autocad के अंदर। दूसरा स्टेप होता है किसी भी मॉडल का मॉडलिंग करना, ठीक है। दूसरा स्टेप क्या होता है?
जी सर।
मॉडलिंग करना, जो कि बीम का पार्ट है, ठीक है। तो दूसरा स्टेप हो गया मॉडलिंग करना। तीसरा स्टेप होता है प्लान और मॉडल के बेस पर स्ट्रक्चर की एनालिसिस करना, जो एक स्ट्रक्चर इंजीनियर करेगा, ठीक है। चौथ, चौथा स्टेप होता है डिटेलिंग करना, जिसमें आजकल बीम डिटेलर आ चुके हैं, मतलब थ्री डी डिटेलर।
जी सर।
तो चौथा स्टेप है डिटेलर का, ठीक है। पांचवा स्टेप है एस्टिमेशन एंड क्वांटिटी का। <coughs> तो देखिए मैंने क्या बोला, दूसरा स्टेप है मॉडलिंग, तीसरा स्टेप है एनालिसिस। समझ गए आंसर?
जी sir, yes.
चलेगा, चलिए ओके जी।
Yes, thank you.
रसिका घोष कुछ पूछना चाह रही है?
Good evening sir.
Good evening जी। यस रसिका।
Sir वही हम पूछ रहे थे, मतलब अ, अभी तो two thousand twenty three BTech pass out है मेरा।
हम्म
तो अगर हम अभी अभी एक कंपनी में जॉब कर रहे हैं तो बीम में अगर कैरियर बनाए मतलब फोर मंथ के बाद फिर दूसरे कंपनी पे अप्लाई करना पड़ेगा, ऐसा कुछ है या फिर?
मीन्स हाँ अप्लाई, सॉरी मीन्स आपको अप्लाई तो करना ही पड़ेगा।
हाँ,
अभी किस प्रोफाइल में काम कर रही हो?
अभी तो ट्रेनिंग साइट इंजीनियर।
अच्छा ओके, तो डेफिनेटली इसमें तो आपको नहीं करना चाहिए।
हाँ, तो मतलब
ट्रेनिंग साइट इंजीनियर की जॉब जितने जल्दी छूट जाए ज़्यादा अच्छा है, ठीक है। तो उसमें तो मत ही बनाओ।
हम्म,
अब रही बात BIM की,
क्योंकि तो बहुत ही टफ है, सुबह आठ बजे रात को दस बजे तक।
नहीं अच्छा है एज ए गर्ल तो बिल्कुल अच्छा नहीं है, एज ए बॉय भी मैं बोल रहा हूँ नहीं करना चाहिए, ठीक है।
हम्म हम्म हम्म,
तो आ, क्या बोलते हैं, एक कैसे होता है कि हर इंसान को एक ज़्यादा चाहिए चाहिए होता है कि हमारा मंडे टू फ्राइडे हुआ, एटलीस्ट सैटरडे संडे इंसान सुकून से रह सके, अपने ग्रोथ को भी तो देखे ना इंसान, फ्यूचर को भी तो दिमाग पे रखना पड़ेगा ना।
हाँ
<coughs> तो आप क्या बोलते हैं, बी में बिल्कुल करियर बनाइए, और बी में करियर बना के मैं बोलूँगा आप चार महीने बाद नहीं, डेढ़ महीने के बाद मैं खुद ही बच्चों को बोलता हूँ अप्लाई करो। डेढ़ महीने के बाद वो अप्लाई करते हैं, क्योंकि अप्लाई करते ही कोई बैठा थोड़ी है कि तुरंत ही शॉर्ट लिस्ट कर लेगा हमें। पंद्रह दिन मिनिमम लगता है किसी सीवी को देखने में कंपनी को, तो पंद्रह से बीस दिन के बाद एक्शन होगा कि हाँ आपकी शॉर्ट लिस्टिंग आ रही है, और जब तक शॉर्ट लिस्टिंग आएगी तब तक आपकी दो महीने की ट्रेनिंग हो जाती है। क्लियर? और फिर उसके बाद आप जाइए, और ऐसा भी नहीं है कि आप पहले इंटरव्यू को ही क्लियर करके आ जाओगे, नहीं, दिमाग में रखिए कि पांच इंटरव्यू में रिजेक्ट होंगे, बट हाँ <coughs> छठवीं कंपनी मेरी है। बट अभी तक का जो रिकॉर्ड रहा है कि दूसरी कंपनी तीसरी कंपनी में लोगों का हो ही जाता है।
हम्म
आप वैसे कहाँ से हो?
अच्छा और हम झारखंड से।
झारखंड से हो। आपको मूव ऑन करना पड़ेगा बड़े शहर में, जो भी आपके यहाँ पर बड़े शहर है, जैसे भुवनेश्वर हो सकता है, ठीक।
तो गुजरात में लगा है।
हाँ हाँ ठीक है,
हाँ तो वहाँ पे तो फिर ये BIM करने के बाद एमटेक करना कंपलसरी है या फिर वैसा कुछ नहीं है?
बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। <coughs> अब एम टेक करने की कोई ज़रूरत ही नहीं है BIM के बाद, ठीक है। आप इस पर बिल्कुल कर सकती हैं और क्या बोलते हैं, इसी बेस पर अपने करियर को बना सकती हैं। करना होगा तो प्रोजेक्ट मैनेजमेंट में या कंस्ट्रक्शन मैनेजमेंट पे फ्यूजन कर लेंगी तो एक टैग मिल जाएगा, बट और कुछ मतलब ऐसे आवश्यकता नहीं है, उससे आपको ग्रोथ नहीं रुकेगा, ये मेरी गारंटी है।
मतलब कैरियर ग्रोथ अच्छा ही है ना BIM में?
यस, इस समय सबसे बेस्ट BIM में ही है, ठीक है।
ओके।
तो क्या बोलते हैं, ये आप पैकेज से भी अंदाज़ा लगा सकती हैं, जॉब के नंबर से भी अंदाज़ा लगा सकती हैं। तो सिर्फ मेरी बात से कमिटमेंट नहीं करना चाहिए, आपको क्रॉस चेक करना चाहिए। आप जाइए गूगल पे डालिए BIM jobs in Noida और उसके बाद डालिए कि structure jobs in Noida, site engineering jobs in Noida, सबसे ज़्यादा जॉब जिस पे मिले उस पर भरोसा कर लीजिए,
ओके।
ठीक है। Sorry guys, <coughs> Kiran, yes Kiran बोलिए। किरण आपने हैंड रेज किया हुआ है,
हाँ हाँ बीम ऑटोमेशन के ऊपर कुछ बता सकते हैं क्या?
<coughs> सॉरी, <coughs> आप बिल्कुल बता सकते हैं। बीम ऑटोमेशन में क्या जानना है, तुम्हारा कुछ एक्सपीरियंस है उस पर बीम में?
अ, नहीं सर अभी तक।
हाँ, ऑटोमेशन में डायरेक्ट एंट्री नहीं मिलती ब्रदर। ऑटोमेशन के लिए कम से कम एक साल का बीम के अंदर जनरल आपके पास कॉन्फ़िगरेशन का एक्सपीरियंस होना चाहिए। उसके बाद आप डायनमो में करियर बना सकते हैं, एपीआई डेवलपमेंट में करियर बना सकते हैं, ठीक है। एपीआई स्क्रिप्टिंग होती है जिसकी बेस से चीज़ें ऑटोमेटिक वर्क करती हैं, ठीक है। या फिर आप डायनमो पे स्क्रिप्टिंग कर सकते हैं जिसके लिए थोड़ा बहुत पाइथन का भी नॉलेज लगता है, ठीक है। वो next level of the learning, अगर हम मेरे ट्रेनिंग के बाद अगर कुछ बोलेंगे तो ऑटोमेशन ही होता है, ठीक है। ऑटोमेशन मैं इसमें भी ऐड करने वाला था, बट ऑटोमेशन ऐड करते ही सिलेबस बहुत बड़ा हो रहा था। दूसरी चीज, लोग कंफ्यूज हो जा रहे थे जाए किधर, ठीक है। तो पहला हमने प्रेफरेंस किया कि पहले जॉब, अभी हम लोग ऑटोमेशन का एक अलग से कोर्स जैसा कर सकते हो, लॉन्च करने का चल रहा है, बहुत जल्दी वो भी आ जाएगा, बट वो नेक्स्ट लेवल है, उसको आप एज अ फ्रेशर ना सीखे तो बेटर रहेगा, ठीक है। पहले आपको revit का नॉलेज है तो आप सीखे तो बहुत अच्छा है, ठीक है। revit का नॉलेज है तो आप डायनेमो सीखिए, आप एपीआई स्क्रिप्टिंग सीखिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्लियर क्लियर।
सैलरी सैलरी वगैरह कैसा रहता है उसमें?
सैलरी तो देखो कैसे होता है, स्वाभाविक सी बात है, आप जितना एडवांस चलते जाओगे उतना ज़्यादा आपका सैलरी बढ़ता जाएगा। सैलरी के लिए अगर मैं बोलूँ तो जितना ज़्यादा बीम के अंदर सैलरी है शायद ही किसी प्रोफाइल में इसमें एज अ civil engineering है, ठीक है। रही बात की ऑटोमेशन में, ऑटोमेशन में 20 लाख के आसपास तो आराम से लोग ले रहे हैं, ठीक है। अब ये 20 लाख आपको लगेगा यार बहुत ज़्यादा है, मतलब लोगों को लगेगा, ठीक, हो सकता है आपको ना लगे, लेकिन आप सर्च करिए जो बड़ी बड़ी कंपनियां हैं जैसे कि जॉनसन्स कंट्रोल है, एईकॉम है, रैम्बॉल है, ठीक है, इनके पैकेज को आप चेक करेंगे तब आपको आइडिया लगेगा यार इनका लेवल ही कुछ अलग है, ठीक है। अगर उन कंपनियों आप ब्लैक एंड बीच है, ठीक है, वी कंस्ट्रक्ट है, ये लोग बहुत बड़े बड़े पैकेजेस आपको हायर करती हैं और 10 लाख के तो ऊपर ही रहना है, तो कोई उसमें कोई चांस ही नहीं है उसके नीचे। लेकिन उसमें एक्सपीरियंस होना चाहिए आपका 2 से 3 साल मिनिमम, ठीक है किरण, ओके।
ओके।
चलिए गाइस, और होप सो सबका मैंने सॉल्व कर दिया होगा। अगर किसी और का कोई क्वेश्चन रहा हो बिल्कुल पूछ लीजिए, बाद में मत कहिए समय आया था आपने क्वेश्चन सॉल्व नहीं किया, ठीक है। महेंद्र कुछ पूछना चाह रहे हैं, यस महेंद्र बोलिए।
Sir, how to apply uh, how to apply in transportation by using BIM, sir?
Transportation engineering में आपको कैरियर बनाना बोल रहे हैं या सीखने के लिए बोल रहे हैं? Means how can I learn, right Mahendra?
By using BIM is transportation engineering how to?
Yes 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 yes, ठीक है।
Yeah,
ट्रांसपोर्टेशन इंजीनियरिंग को अगर वर्ड देंगे तो सही वर्ड नहीं रहेगा, बल्कि बोलिए आप इंफ्रा में कैसे यूज करेंगे इसको, Right.
yeah, yes, sir, yes, sir.
तो इंफ्रा पे यूज करने का सबसे अच्छा क्या होता है कि पहले तो बेसिक मॉडलिंग उसकी भी लगती है, ठीक है। अभी आप सपोज एक ब्रिज का लेआउट बना रहे हैं, ठीक है, अब उस ब्रिज के लेआउट को जब बना रहे हैं तो उसकी, क्योंकि ब्रिज के लेआउट को अगर autocad की केवल डिटेलिंग दे दिया जाए ना तो दैट इज नॉट सफिशियंट, बहुत कॉम्प्लेक्स होती है ब्रिज की डिटेलिंग्स अगर आप देखेंगे तो। अगर उसको हमने revit स्ट्रक्चर्स पे या tekla स्ट्रक्चर्स पे प्रॉपर डिटेलिंग्स करके दिखा दिया तो उसका एग्जीक्यूशन बहुत आराम से हो जाता है, पहली सबसे बड़ी चीज है। दूसरी चीज क्या होती है कि हमें एक इन्वायरमेंट दिखाना पड़ता है, किसी भी प्रोजेक्ट को पास करना है, स्वाभाविक सी बात है जब आप कॉन्ट्रैक्ट लेने के लिए जा रहे हैं तो वहां पर 10 कॉन्ट्रैक्टर और पड़े हुए हैं, आपने एक लेआउट बनाया हुआ है, एक बी मॉडल बनाया हुआ है कि आप इस तरीके से फ्लाईओवर पे जाओगे, एक ट्रैफिक इधर से आएगी, एक कार इधर से आएगी, यहाँ पर ट्रैफिक वाला खड़ा रहेगा और इस तरीके से मूव ऑन होगा, यहाँ पर कैमरे लगे होंगे। आपने एक फिजिकल अपीयरेंस दिखा दिया किसी चीज का, प्लस आपके जो साथी हैं वो लोग केवल और केवल एक autocad पे स्केच लेके गए थे। अब आप खुद डिसाइड करिए कि टेंडर किसको ज्यादा मिलने का चांस है, ठीक है। तो सबसे ज्यादा टेंडर जो मिलता है आज के टाइम में, फिजिकल अपीयरेंस तो आज के टाइम में हर इंडस्ट्री में फिलहाल हो चुका है, ठीक है। तो अगर आप ट्रांसपोर्ट या बोलिए इंफ्रा बोलिए, अगर आपने फिजिकल अपीयरेंस दिखा दिया कि मैं लाइट्स इस तरीके से लगा रहा हूँ, मैं मॉडल्स को इस तरीके से एग्जीक्यूट करने वाला हूँ, there are big big possibilities की टेंडर आपके हाथ में आता है, ठीक है। इसलिए जो बड़ी बड़ी कंपनियां हैं वो सभी यूज कर रही हैं। कैसे, कहाँ से कनेक्ट कर रहे हो, सिटी के इस कॉर्नर को आप कनेक्ट कर रहे हो, इस कॉर्नर पर ले जाके छोड़ दे रहे हो, कैसे इसको फिजिकली अपीयरेंस करोगी, उसको एग्जीक्यूट कैसे कराओगे, उसके स्टेप्स क्या होंगे, लाइटिंग आप किस तरीके से एग्जीक्यूट करोगे उसके अंदर, आप उसके अंदर लेआउट कैसे बनाओगे, ड्रेनेज लाइन कैसे बनाओगे उसके अंदर, ठीक है, स्लोप कैसे मेंटेन करोगे, क्या स्लोप का एंगल दोगे, कैम्बरिंग कितना रखोगे, कैसा दिखेगा, वो सब के लिए आप भी मॉडल को यूज कर सकते हो। बहुत सी चीजें हैं, समझ गए महेंद्र?
हाँ yes sir yes sir.
Okay, और भी बहुत सी चीजें मैंने एक शॉर्ट दिया आपको जस्ट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं भाई।
Okay.
आ, क्या बोलते हैं क्वेश्चन किसका भी, किसने माइक ऑन किया है फिर से। और पहले एक क्वेश्चन ले लेते हैं रशिका का, और उसके बाद शायद फिर किसी ने और शिवम ने फिर से ऑन किया माइक, ठीक है। मंजूषा का, सॉरी मंजूषा अपना माइक ऑन किया please।
Hello sir.
Yes Manjusha बोलो।
सर मुझे पूछना है, अभी मैंने स्ट्रक्चर्स में तो अपना करियर बना लिया आधा।
करेक्ट, आधा नहीं पूरा बन गया तुम्हारा।
जो मुझे staad.pro, हाँ आपके हिसाब से बन गया।
हाँ
सो मुझे staad.pro और एक्सेल का पूरा नॉलेज और वो सॉम का वगैरह सब है।
करेक्ट।
आपके अ, मैंने बीम का अभी मुझे जितना पता चल रहा है आपके बात से कि वो मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर है या डिटेलिंग है सिर्फ, वो एनालिसिस करता है क्या करता है वो मुझे कंफ्यूज हो रहा है।
आ, नहीं, वो पूरा वर्क फ्लो को मेंटेन करता है। वर्क फ्लो मतलब कितना काम कराने वाले हो, ठीक है।
ओके।
जैसे मैं अभी इनको ट्रांसपोर्टेशन का आइडिया दे रहा था ना, तो मैंने क्या बोला, लेआउट कैसे बनवाएंगे, कैमरिंग कैसा, मतलब जो एक्चुअली ऑन साइट काम होता है उस काम को ऑन साइट न करके उसको पहले ही सब कुछ डिजिटल प्लेटफॉर्म पे कर लेना। अब उसके अंदर सब आता है, चीजों को मैनेज करना, कैसे मैनेज करना, कैमरे कहाँ कहाँ लगाओगे कि पूरा, स्वाभाविक सी बात है आप दस कैमरे आपको लगाने हैं तो दस कमरे ऐसे जगह लगाओ कि हर एंगल से आपको डाटा मिल जाए ना, कौन कहाँ से जा रहा है, ये भी इसके अंदर है, ठीक है।
ओके।
आप इसके साथ ही साथ ये भी एक कोशिश करोगे कि gate पर मैं इस तरीके से पास का मेथड बनाऊं कि जो भी आए सबकी एंट्री इजिली हो जाए, ये भी इसका मेथड है, ठीक है। ऑफिस में कौन सा स्कैनर लगाऊं कि एक स्कैनर लगा के सभी लोग पंचिंग कर लें, फेस स्कैनर लगाऊं कि थंब स्कैनर लगाऊं, ये भी इसी का पार्ट है।
ओके।
कोई कहीं पर स्मोकिंग कर रहा है चोरी से ऑफिस के अंदर, कैसे स्मोक डिटेक्टर तुरंत डिटेक्ट कर ले, ठीक है, उसके भी अलग अलग टाइप्स है, वो भी इसके अंदर ही आता है। फिलहाल हम लोग यहाँ तक जाएंगे नहीं, ये बहुत हाई डिटेल हो गया, ठीक है।
हम्म।
यहाँ तक जाने के लिए आ, क्या बोलते हैं, आप बहुत बड़ा प्रोजेक्ट पाओगे तब उसमें ये सब चीज़ें होती हैं, बट ये सब कुछ बताया जाएगा आपको कि कैसे इसको करना है, नॉट रिक्वायर्ड टू डू, क्योंकि इतना कॉम्प्लेक्स जाओगे तो फिर एक प्रोजेक्ट में ही पूरा चार महीना चला जाएगा, ठीक है।
यस।
तो आ, हाँ बोलो बोलो।
बराबर है। तो हाँ, तो ये ऐसा जैसे टाउन प्लानिंग रहता है वैसा टाइप आपने मुझे बताया।
यस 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 यस
तो मेरा क्वेश्चन ये है कि अगर हमको सेपरेटली मुझे अगर कोई प्रोजेक्ट ज्यादा कंस्ट्रक्ट करना है जी प्लस ट्वेल्व या वगैरह, सो मुझे एनालिसिस भी वो सॉफ्टवेयर काम में आएगा क्या, स्ट्रक्चर्स करके, स्ट्रक्चर्स में करके मतलब एनालिसिस करेगा क्या वो?
हाँ मीन्स
आ, सिर्फ डिटेलिंग करता है? मतलब मुझे revit स्ट्रक्चर में ज्यादा इंटरेस्ट है, तो उसके बारे में मुझे जरा डिटेल में बताइए कि क्या है।
करेक्ट, हाँ ठीक है, ये केवल डिटेलिंग करेगा। क्या होता है मंजूषा कि जैसे कि बीम कंसल्टेंट एक अलग प्रोफाइल होती है, ठीक है, स्ट्रक्चर्स कंसल्टेंट एक अलग प्रोफाइल होती है।
हम्म,
ठीक है।
हम्म।
तो बीम कंसल्टेंट का काम क्या है, उसको मॉडलिंग करना, मॉडलिंग करने के बाद उस प्लान को भेज देना स्ट्रक्चर्स कंसल्टेंट के पास, जो कि आप ऑलरेडी इस समय वही काम कर रहे हो, ठीक है। स्ट्रक्चर कंसल्टेंट क्या करता है, उसका एनालिसिस करके फाइल को फॉरवर्ड कर दिया।
यस यस, हाँ हाँ।
उनका एक डिटेलर होता है जो कि टू डी डिटेलिंग कर देता है, बेसिकली आपका यही काम है,
हम्म हम्म हम्म।
राइट। अब वो जो टू डी डिटेलिंग की हुई फाइल है या फिर एनालिसिस की हुई फाइल है, वो फाइल आ जाती है बीम वाले के पास। बीम वाला revit स्ट्रक्चर में और tekla स्ट्रक्चर में उसके रिस्पेक्ट में थ्री डी डिटेलिंग करके दिखाता है, बीबीएस बना के दिखाता है, कैसे टाइज लगाना है, कहां पर लैपिंग लगाना है, किस तरीके से वहां पर क्रैंक हम दिखाएंगे, क्योंकि ऑन साइड जब होने लगे चीजें कॉम्प्लेक्स हो जाती हैं, तो प्रॉपर एक एक चीज को देख के बनवाया जा सके, उसके लिए revit स्ट्रक्चर और tekla स्ट्रक्चर्स की हेल्प लेते हैं, जिस पार्ट की बात आप कर रहे हो।
अच्छा, मतलब वो डिजाइन नहीं करता है, एनालिसिस और डिजाइन नहीं करता है।
नहीं नहीं, वो डिटेलर के प्रोफाइल के लिए है, इसीलिए बोलते हैं स्ट्रक्चर डिटेलर, ठीक है, बीम स्ट्रक्चर डिटेलर या फिर कई जगह बोलते हैं बीम स्ट्रक्चर मॉडुलर,
ओ। हम्म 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 हम्म। जो आप फिर आप हमसे प्रोजेक्ट करा के लेंगे तो उसमें अ, क्या हम स्टार्टिंग क्या करेंगे, उसको एनालिसिस किए हुए फाइल में हमको मिलेंगे क्या, क्या फिर डिटेलिंग कैसे करेंगे?
समझ गए? कर जो आप डिटेलिंग्स करते हो, स्वाभाविक सी बात है, पहले तो आप ये समझोगे कि डिटेलिंग करना कैसे, ठीक है, क्योंकि आपको टू डी डिटेलिंग्स की प्रैक्टिस है, कॉलम में कैसे बार डालना है, यहाँ पर देखोगे आप कि थ्री डी डिटेलिंग्स में कैसे करो।
हम्म,
उसके बाद मेरे पास कई ढेर सारी फाइल रहेंगी जो कि ऑलरेडी इसकी एग्जीक्यूशन हो चुके हैं, जिसकी एनालिसिस हो चुकी है, वो फाइल हमारे पास रहेगी। उस फाइल के रिस्पेक्ट में आप रेनफोर्समेंट को प्रोवाइड करोगे अपने प्रोजेक्ट्स के अंदर। तो मैं आपको फाइल दे दूंगा, रेनफोर्समेंट दे दूंगा, उसको देख के आपको निकालना पड़ेगा, उसके अंदर बीबीएस प्रोवाइड करना पड़ेगा, क्रैंक प्रोवाइड करना <clears throat> सॉरी बीबीएस फाइंड करना पड़ेगा, क्रैंक प्रोवाइड करना पड़ेगा। प्लस इसमें एक और बहुत बड़ा मॉड्यूल आता है, इसको बोलते हैं revit फैमिली। तो आप उन चीज़ों की फैमिली भी, जैसे कि मैट फाउंडेशन है, मैट फाउंडेशन की यहाँ पर फैमिली क्रिएट की जाती है, ठीक है। जैसे लाइक आपने देखा होगा डोर विंडो, ये क्या एक फैमिली है, उसी तरीके से मैट फाउंडेशन है, पाइल फाउंडेशन है, तो उनकी revit पर फैमिली क्रिएट की जाती है। ये भी इसी का पार्ट है, आप जो स्ट्रक्चर्स का काम बता रहे हो। क्लियर हुआ कि अभी भी कंफ्यूजन हो तुम? मैंने उस दिन तुमको थोड़ा सा क्लियर करने की कोशिश किया हूँ, बट uh, क्या बोलते हैं, ये क्या अभी क्या हो गया ना मंजूषा, अभी देखो पहले क्या था, पहले हर जगह पे टू डी डिटेलिंग्स का चलता था, ठीक है, जब मैं भी जॉब कर रहा था, तुम भी जब कर रहे हो तो अभी भी वही, लेकिन अभी क्या हो गई है, अभी हर जगह पर थ्री डी डिटेलिंग का ट्रेंड आ गया है, ठीक है।
हाँ हाँ। हम्म हम्म। ओके।
फॉरेन में तो पूरी तरीके से आ गया है, इंडिया में भी जो बड़ी कंपनियां करने लगी, ठीक है।
हम्म।
तो थ्री डी डिटेलिंग जो आप, आप
अभी कंफ्यूजन, हाँ, थ्री डी डिटेलिंग की जरूरत है, अभी कंफ्यूजन मेरा क्लियर हो गया सर।
हाँ हाँ
सिर्फ आपके पास ऐसा मॉडल नहीं है क्या फिर वो स्ट्रक्चर्स भी और अ, ये भी पूरा क्लियर कर दे आपका, मतलब three D detailing and structural analysis.
ऑलरेडी स्ट्रक्चर एनालिसिस वाली फाइल में दूंगा ना आपको डिटेलिंग करने के लिए।
सिखाया हुआ मतलब डिजाइन हमारे साथ।
कंपोनेंट्स, हाँ कंपोनेंट्स हैं, कंपोनेंट्स हैं, tekla के अंदर कंपोनेंट्स हैं, ठीक है, क्योंकि ज़्यादातर जो काम हो रहे हैं वो tekla के अंदर ज़्यादा हो रहे हैं। और रही बात कंपनीज के अंदर से, तो revit के revit पे भी प्रोजेक्ट हो रहे हैं, बट उनके प्रोजेक्ट्स को मेरे पास तक आने के लिए प्रोसेस जो है वो इलीगल प्रोसेस है, जो मैं नहीं करना पसंद करूँगा।
हम्म हम्म, हम्म।
किसी को बोल दूंगा दे देंगे, बट वो इलीगल होता है, ठीक है, कंपनी से आप फाइल को नहीं ले सकते हो, tekla में आपको मिलेगी वो फाइलें। क्लियर?
ठीक है, चलेगा सर को।
ओके जी, चलिए, और और किसी कोई डाउट है भाई?
यस।
दिग्विजय कुछ पूछना चाह रहे हैं? दिग्विजय बोलिए।
सर ये विजुअलाइजेशन का पार्ट क्रिएट कैसे होगा मतलब बीम में?
मीन्स कैसे बनाएंगे या फिर कैसे कैसे विजुलाइज करें?
हाँ सर, हाँ सर।
कैसे विजुलाइज कैसे करें?
हाँ सर, यस सर।
चलो ठीक है, एक एग्जांपल से आपको मैं वो करता हूँ। आपको मुझे लत लगवानी है कि आप स्मोकिंग करें, उसका सबसे अच्छा तरीका क्या होगा?
पाँच शॉप पे जाना पड़ेगा रोज।
पाँच सौ पे जॉब जान पड़े, या फिर कोई दोस्त ऐसा हो, अच्छी दोस्ती जिससे हो जाए, जो दिन भर स्मोकिंग करता हो, या फिर वहीं पर हम मीटिंग अटेंड करें, या फिर वहीं पर हम बैठे जहां पर ढेर सारे लोग स्मोकिंग कर रहे हो। बड़ा आसान तरीका है, बहुत जल्दी आपकी हैबिट बन जाएगी टू do that, but करना नहीं है, गलत चीज़ है। जस्ट एक एग्जाम्पल बता रहा हूँ। मतलब मतलब ये होता है कि जब आपको मॉडल की क्रिएटिविटी आपके दिमाग में ले आना है तो उस क्रिएटिविटी के सागर में जाना पड़ेगा। You need to see the lots of models. और उसके लिए बहुत अच्छी वेबसाइट मैं आपको ट्रेनिंग में सजेस्ट करता हूँ, पिंटरेस्ट, ठीक है। पिंटरेस्ट पे एक से बढ़ के एक मॉडल्स रखे हुए हैं और इनफाइनाइट मॉडल रखे हुए हैं। तो you need to visualize that models. आपने एक को देखा, फिर दूसरे को देखा, एक का बालकनी अच्छा लग रहा है, एक की रेलिंग अच्छी लग रही है, एक की कंपाउंड वॉल अच्छी लग रही है, लाखों मॉडल्स हैं। तो जब मैं बोलता हूँ बच्चों को, क्या बोलता हूँ कि आप जाइए उसके अंदर खो जाइए। जब उसके अंदर खो जाएंगे तो देयर आर बिग पॉसिबिलिटीज को चीज़ें आपके अंदर एडॉप्ट होती जाती हैं और फिर आप धीरे धीरे उसको अप्लाई करने लगते हो। बस वही एक तरीका है सबसे अच्छा। क्लियर दिग्विजय?
ठीक है जी, थैंक यू सर.
ओके जी, किसी का क्वेश्चन रह तो रह गया भाई? अगर किसी का रह गया तो पूछ लीजिए फटाफट, अदरवाइज।
Hello hello sir.
हाँ जी बोलिए विजयानंद।
सर अभी आ, आपके कोर्स में गुरुकुल में अकेडमी ज्वाइन होना बोले तो होते हैं ना सर, तभी आ, आप सॉफ्टवेयर कैसा मैनेज करते हैं सर? अभी हम प्रैक्टिस करना बोले तो भी हमारे पास revit कंपलसरी रहना down.
वो सब मेरा मेरा रिस्पॉन्सिबिलिटी है, हम आपको सॉफ्टवेयर भी प्रोवाइड करेंगे, प्रोजेक्ट्स भी प्रोवाइड करेंगे, पीडीएफ्स भी प्रोवाइड करेंगे, सब कुछ हम देंगे आपको। कैसे करना है वो भी मैं बताऊंगा, ठीक है।
Okay thank you sir.
ओके जी, और किसी कोई प्रॉब्लम क्वेश्चन किसी का?
Hello sir.
हाँ जी बताइए। अच्छा सुनार।
सर अभी फिलहाल में माइक्रो स्टेशन बेंटली का कुछ सॉफ्टवेयर है तो उसका मतलब बीम में क्या रोल है?
हाँ, अभी <clears throat> अचानक से माइक्रो स्टेशन बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है, ठीक है। तो बल्कि अभी मैं अगर तुमने दो तीन दिन पहले का मॉडल वीडियो देखा हो तो मैंने सोचा है कि यार क्या बोलते हैं माइक्रो स्टेशन को भी ऐड कर दिया जाए, ठीक है। और नहीं ऐड किया जाए तो इतना ज़रूर कर लिया जाए कि आ, क्या बोलते हैं इंटरव्यू को क्रैक कर सके, ठीक है। तो मैं इस बार के प्ला उसमें प्लान किया। माइक्रो स्टेशन जो है ये बेंटली का एक सॉफ्टवेयर है, ठीक है। तो ये भी आपकी डिटेलिंग्स करके देता है और इसके अंदर आप <clears throat> बीबीएस वगैरह भी निकाल सकते हो। तो इसको मैंने प्लान किया हुआ है कि इस बार की ट्रेनिंग जो भी अपनी होगी, मतलब जो भी अपनी बैच स्टार्ट हो रही है, इसमें नहीं कुछ तो इंट्रोडक्शंस तो जरूर ऐड कर देंगे कि आपका इंटरव्यू क्रैक हो जाए। अचानक से पता नहीं कैसे <clears throat> बेंटली ने अच्छी मार्केटिंग की, बहुत कंपनियां यूज करने लगी हैं। अब बताओ मुझे कैसे पता चलता है? मैं जब आपको जॉब्स की वीडियो बनाता हूँ तो मैं उसमें देखता हूँ कि क्या क्या वो पूछ रहे हैं और वो सारे टॉपिक्स को मैं अपने ट्रेनिंग में ऐड कर देता हूँ विदाउट सिलेबस। सिलेबस का एक तरफ जाए, सिलेबस में ज़्यादा ध्यान नहीं देता हूँ, ठीक है सुना, तो मैं करा दूंगा, ठीक है, मैं खुद प्लान कर रहा हूँ।
यस सर। हाँ तो अभी भी कनेक्शन है कुछ लिंक्डइन पे तो बहुत जगह माइक्रो स्टेशन दिख रहा है उनकी प्रोफाइल में।
बहुत अभी अचानक से, और पता है क्या, ये अचानक से दो महीने तीन महीने से ज़्यादा दिख रहे हैं, ठीक है। इसलिए मैंने प्लान कर लिया।
हाँ।
मैंने चार दिन पहले ही एक वीडियो में मैंने बोला कि यार इस बार सोच रहा हूँ कि ऐड करूँ, सिर्फ इसलिए <clears throat> मैं ऐड करता रहता हूँ, कोई मेरे लिए नया नहीं है।
सर
पीछे भी कई चीज़ जैसे कि इंस्केप बहुत ट्रेंडिंग में आया, ठीक है, तो इंस्केप को मैंने तुरंत अपने सिलेबस में, आज भी मेरे सिलेबस में नहीं है इंस्केप, बट मेरे क्लास में इंस्केप है, क्योंकि मुझे लगता है सिलेबस को मतलब जिसको ट्रस्ट मेरे ऊपर वो तो सीखने के लिए आया है ना।
तो मतलब सब हमारी बैच से कुछ स्टार्ट करने वाले हो क्या माइक्रो स्टेशन को लेकर? हमारी बैच से कुछ?
माइक्रो स्टेशन नहीं, शायद नहीं स्टार्ट करेंगे टू बी फ्रैंक, लेकिन माइक्रो स्टेशन का इंट्रोडक्शन, और क्योंकि ऐसे में अगर कमिटमेंट कर दूं नहीं कर पाया तो मतलब टू बी फ्रैंक हो गया तो कर भी लूंगा, कोई बड़ी बात नहीं, बट हाँ इंट्रोडक्शंस रेडी कर दूंगा आपको, और उसके साथ ही साथ इंटरव्यू में क्या पूछ सकते हैं माइक्रो स्टेशंस में वो मैं आपको करा दूंगा, ये कमिट करता हूँ मैं, ठीक है।
सर एक और क्वेश्चन था।
बिल्कुल पूछिए।
अ, जैसे आपने थोड़ी देर पहले बोला कि आप एनालिसिस की फाइल वगैरह देंगे प्रैक्टिस के लिए, तो सपोज हमने वो प्रैक्टिस किया, बार्स वगैरह निकाले, शेड्यूल निकाले, क्वांटिटी निकाली, तो उसको फिर क्रॉस चेक कैसे करेंगे हम कि बराबर है कि नहीं?
करेक्ट, करेक्ट। डेली मैं करूंगा, ये मेरा काम है, मैं डेली चेक करूंगा और वो आपको करके आना पड़ेगा, नहीं तो मैं दूसरी फाइल नहीं दूंगा, ठीक है।
अच्छा। अच्छा ठीक।
हमारे गुरुकुल में बड़ी डांट पड़ती है, मतलब लड़के एक बार जब आ जाते हैं ना उनको समझ आता है कि मतलब उनको करके ही आना है, नहीं तो नहीं आएंगे वो, ठीक है। मैंने ऐसे थोड़ी बोला कि हंड्रेड परसेंट अटेंडेंस दो, मैं हंड्रेड परसेंट तुमको बताता हूँ। हंड्रेड परसेंट अटेंडेंस देना सिर्फ वर्ड्स में आसान है, रोज करना, मन लगा के करना, ये अपने आप में एक बहुत बड़ी चीज़ है और एक तरीके से बोलो तो एक तपस्या है और उसका रिजल्ट बहुत अच्छा निकलता है दोस्त, ठीक है। जो भी किया है हर कोई प्लेस्ड है, मेरा कोई भी गुरुकुल का स्टूडेंट अगर ये मुझे बोल दे कि सर मैंने, मैं उनको आपको हंड्रेड जरूर ऐसे बोल दिया, बट फैक्ट है कि मैं एट्टी परसेंट कंसिडर करता हूँ, क्योंकि मुझे पता है हंड्रेड पॉसिबल ही नहीं है, कर ही नहीं पाएगा कोई। कोई भी एट्टी परसेंट से ज़्यादा अटेंडेंस मेंटेन करके मेरी ट्रेनिंग को कंप्लीट किया हो और बोल दे कि सर इंटरव्यू क्रैक नहीं हो रहा है या फिर मेरी जॉब नहीं लग रहा है, मैं उसको पूरी ट्रेनिंग आज भी बोल रहा हूँ, हमेशा बोलता हूँ, फ्री ऑफ कॉस्ट फिर से प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है। उसका तो टेंशन ही नहीं है, वो तो मुझे मेरा टेंशन है वो, ठीक है।
ठीक है सर, thank you.
ओके जी, चलो और किसी कोई क्वेश्चन है भाई?
सर tekla में भी बीबीएस का वर्क होता है ना सर?
tekla में सबसे अच्छा बीबीएस का वर्क होता है, कमांड होती है उसके अंदर, क्या नाम उसका, ऑर्गेनाइजर, ठीक है। ऑर्गेनाइजर कमांड से इतनी बेहतरीन डिटेलिंग्स होती है कि किसी सॉफ्टवेयर से हो ही नहीं सकती उस लेवल की डिटेलिंग्स।
और डिजाइनिंग का सर कैसा होता है, tekla में ही होता है क्या?
डिजाइनिंग्स हो क्या आएगी, डिजाइनिंग को अभी भी जस्ट मैंने बताया ना, डिजाइनिंग स्ट्रक्चर्स का पार्ट है, ठीक है। तो डिजाइनिंग हो क्या आएगी, आपको सिर्फ डिटेलिंग करना है, ठीक है।
मतलब कैलकुलेशन पार्ट होगा क्या?
यस, आपको डिजाइनिंग को देख के अपने रेनफोर्समेंट को प्रोवाइड करना है, अपने कनेक्शंस को प्रोवाइड करना है, उसकी डिटेलिंग्स निकालना है, ठीक है। ओके चलिए गाइस, फिर हम लोग मिलते हैं। और क्या बोलते हैं, मेरी टीम की तरफ से अगर कोई कॉल जाएगा तो आप बता दीजिएगा उनको, जो भी आपका फीडबैक रहा, आपको वेबिनार अच्छा लगा है, जैसी भी चीज़ें, ठीक है, आप बता दीजिएगा। आपका एक घंटा खराब तो नहीं हुआ, उम्मीद करता हूँ नहीं हुआ होगा, कुछ सीखने को ही मिला होगा, ठीक है। तो आप फीडबैक अपना दे दीजिएगा जैसा भी आपको लगा। चलिए थैंक यू सो मच, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट संडे को, अगर टाइम रहेगा तो फिर कर देंगे, बाकी दुआओं में याद रखना। चलो बाय बाय।